लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें в synchronized Sanhed классρη अल्सक्राइब करें जा ममां थाइकुन को. इसे कानलो के लिए नहुआ बहुत्स के लिएकुन क करें वेमिया नहुआ हुआ। झालो कि वाओने करें वे सおお अल्सक्राइब करें तया सीया झालो कि लव्हाओने ढीकुन का थाय को जिए. कि अबन प्रेट कि अबने दुट सब्सक्राइब है कि अगेट पर क्यों खड़ाया रहे तु यह बहुर आजा या फिर अंदर जा बीच में क्यों हाथ इतरे खड़ाया रहे मैं आपर खड़ा हूं प्रेट फार्म पर क्या हो रहा है सबको कबर करने के लिए हां तुम खुद को बहुत हैंसम समझते हो क्या जो सबको तुम दिखाना चाहते हो यह पूर्ण से लेकर हैदराबाद तक मच्छर की तरह मेरा खून चूसरी है मैं वाट्स नंबर चौदा नंबर तुम ही हो क्या जी हां आपका नाम सनी है जी हां धत तरे की तुम कोई टीवी आइटिस्ट होगे हम यह समझे थे आस्तम लाइल गुल्ड लेख है वैसे इस हैंसम को मैं संभाल देंगी हां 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 ए मोटू अंदर जाने देना हाइए साहब आईए सब बिन्दा से मोटू नंदी बैल की तरह बीच में रास्ता रोके ख़़ा है यह भाई को जाने देना साइड में हट हाट गया ना यार आने दो कि हाट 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 इसे मनुष्य है यह द्यान भंकर दिया आमारा सत्यम शिवं सुन्दरं ओ मंगलं मंगलं लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है सत्यम शिवं सुन्दरं ओ मंगलं मंगलं लव ही जिन्दगी है तुझे ढूंड ये नजर तन मन हम हारे बस जा सांसों में मेरी अर्मा तुम सारे सत्यम शिवं सुन्दरं ओ मंगलं मंगलं लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है वाव सिंप्ली सुपब सर बहुत बढ़िया गाते हैं आप कांग्रेट्स थेंक्यू आपका गाना सुनकर दिल में कुछ-कुछ होने लगा था वाई दिवे आम अशोक सर आम प्रभाकरे रुको यार यह तो ट्रेन में हमारे साथ ही है ना मैं ट्रोडियूस कराता हूं सर यह अशोक है यह संदर है यह प्रभीन है इतना मत तडब रहे तेरा स्पेशल इंट्रोड़क्शन कराता हूं तू भी क्या याद करेगा सर इसका नाम है चरपती अकार गणपती गाउतिरूपती और इसकी माबेचारी भूग से तडब कर मर गई बाप चार टाइम खाके मर गया मैं एक चली है रवाट से एजुकिशन टूर के लिए पूर आई थी आप यहीं रहते हैं क्या सर आप यहां पर जॉब करते हैं क्या नहीं आपका क्या कोई बिजनिस है नहीं यार यह घूमने के लिए आया होंगे है ना अच्छा नहीं यार तो फिर आप कहां से आर साथ साल की जेल की सजा काटने की वज़ा रेप, मर्डर, रॉबरी यह सब गुनाह करने वाले को इतनी लंबी सजा मिलती है तो फिर आप अरे, मुचे थो, मुचे थो! यह घु हमारे बलून निगे है अधे, मेरा है जलतà पर्वलों दीज़ा, रुच ज़ा रुचय है, रुच सकतो अग्टा ना न्जा आए यह हमारा है आंटी तुम्हारा है क्या आंटी ले लो वाट्स वर नेम मोनीक अच्छ आंटी पर रहने के लिए आप ही आई है न बिल्कुल शही तुम्हें कैसे पता आप लोगों को अपने तामान ले जाते हुए देखा था बाइ आंटी आंटी हां या सो क्यूट थांक यू मैंने फिट कर दिया है और कुछ कामोगत मुझे बुला लेना अच्छी बात है थीक है दादी मा दादी मा हां क्या है बेटा सामन सब आ गया है ना सब कुछ आ कि घर बहुत बढ़िया है ना उधर तो मेरा दम घुटता था इस घर को देखो कितना बड़ा कितना अच्छा ह है यहां सब कुछ पास में भी एक तरफ जेनरल स्टोर दूसरे तरफ राशन की दुकान उसके बाजो में लॉंडरी को दुकान और उसके बाजे इसका मतलब आपको यह जगा बहुत पसंद आई मुझे बहुत पसंद आई तुझे एक चीज दिखा दिखा तो यहां से तेर पसंद आई मुझे बहुत पसंद आई सत्यम शिवं सुन्दरं ओ मंगलं मंगलं लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है तुझे ढूंड ये नजल तनमन हम हारे बस चा सासों में मेरी अर्मा तुम सारे तु है जुनू तु है सुपू तेरा रूप देखना सजनी हम चाहे सत्यम शिवं सुन्दरं ओ मंगलं मंगलं लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है लव ही बंदगी है रहता जो नजरों में दुनिया उसे देखे मन में है किसके क्या कभी ना कोई सूचे दिल की है मेरे वो सपनों की रानी मैं हूँ सागर तो वो लहर है दीवानी खुलते ही मेरी ये पल के ढूंडे तुझको ही सपनों में हर पल तु आए सच में मिले ना कभी तेरा रूप देखना सजनी हम चाहे सत्यम शिवं सुन्दरम ओ मंगलं मंगलं लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है ही जिए बंदगी है लव持 इस ले बंदगी है कदमों में है तेरे दोनों जहां मेरे फूलों की खुश्बू से महके मेरी सांसे नस नस में मेरे मिसरी सी घुली कोयल से तेरी मिठी है बोली तू है सुकू मेरे इस मन का कर ले तू मेरा यकी तेरे पिना मैं जीना सकू तुम हो मेरी जिन्दगी तेरा रूप देखना सजनी हम चाहे सत्यम शिवं सुन्दरम ओ मंगलम अंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही पंदगी है तुझे ढूंड ये नजर तनमन हम हारे बस जा सासो में मेरी अर्मा तुम सारे तुम है जुनुम तुम है सुखुम तेरा रूप देखना सजनी हम चाहे सत्यम शिवं सुन्दरम ओ मंगलम मंगलम लव ही जिन्दगी है लव ही बंदगी है तुम है जुम है हुआ हो कि दृपी मेरे ली उलड़ के जल्दी से नाष्टण नहीं करते अजने पैपर लेकर बाथी हुई है सुबह के समाचार छोटा नगर शुक्रवार नवंबर चौदा बेट कॉफी पहुंचाने के बाद भी टांट खाती हुई पत्मी कॉफी तो लेकर आई लेकिन जाका जाक्ट नहीं अपने प्यार एसे पती को दिलो जांसे चाहते हुए भी उसके मन की कामना पूरी करने वाद सब्सक्राइब करने के बाद भी सवालों से जूचती एक मजबूर जिम्मेदार करता व्यपुर्ण बीवी औरे समाचार में लिखा है क्या तूपर में पढ़का सुना रही है वह सब ठीक है मेरा टीफिन तयार किया है कि नहीं किया है वह मैंने सुबह इखा लिया आपनी तुम इतना ध्यान मत दिया करो थोड़े द्यान मेरी तरफ भी दिया करो हर वक्त कमी निकालने वाले पती से परिशान होकर भी हंस्ती हुई वाई एक श्रीमती जी तुम 2400 गंटे गहने में सस धजकर पेपर में घुसी रहती हो किसी दिन यह भी लिख करके आएगा पीवी लड़कियों के दर्शन हो गए वाँ आज तो मेरी चांदी चांदी हो गई शाबाज शाबाज अरे लेट हो रहा हूं चलता हूँ अरे बाबरे अभी तक शॉप नहीं खुली है फिर अपना दंदा आगे कहां से पड़ेगा किसी वीवरकर को टाइम की ज़रा भी कदर नहीं है क्यों मैं इतना लेट क्यों रात को लाश्व सिनेमा देखने गया था सर इसलिए लिए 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 लाश्व सिनेमा देखकर इडियेट वज़ेट वालाई वो सारी दुकाने खुले या ना खुले कोई बात नहीं है लेकिन यह जो है इमर्जेंसी दुकान है एक दिन मैं लेट आ गया तो तो मुझसे भी लेट हो करके आएगा खड़े-खड़े मूग क्या देख रहा तुकार जल्दिकर ठीक है सब आज के दिन लगता है मालिक अपने घर सा ही चड़ा कर आया है अगर कोई ने चलता करता है इस चलती है तुम सब्लोग क्या सोचते हो मैं सब समझता हो तेरा वी पीने का मूट जरूर करता होगा पीने तेरी पगार से अगर कोई मेरे साथ नमख रामी करता है तो मैं सीधे उसे अंदर तफल कर देता हूँ गुरु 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 क्या हुआ मैं बोतल खरीद ने आये था आपने दुकान बंकर दिया मून खराब हो गया तेरे जैसे कितने ही चेले को पहले मूर्क बना कर छोड़ चु हाई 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 गुद मॉर्निंग मैं गुद मॉर्निंग चलो आओ बैच जा क्या हुआ मैं आप बहुत उदास लग रही है ऐसा कुछ नहीं है इंदू एक चोटी से प्रॉब्लम आ गई है आज शाम को अनाद पच्चों के लिए एक प्रोग्राम अरेंज किया था ना हाँ उस प्रोग्राम में गाने वाली लड़की अचानक बीमार पड़ गई है पैसे हमने दुसरा सिंकर अरेंज करने के कोशिश अगर आप हाँ कर गई तो मैं उसे बुला सकती हूँ लेकिन अगर वो अक्यला गाएगा तो प्रोग्राम खराब हो जाएगा इंदू ऐसा नहीं होगा मैम आपने उसकी आवाज नहीं सुनी है एक बार उसकी आवाज सुन लेंगी ना तो मेरा डिसिजन चाही लगेगा अगर तुम्हें इतना कॉंफिडेंस है तो उसी से हम गवाते हैं वो दिखने में कैसा है अरे ऐसे मेरे उसकी आवाज ही सुनी है सामने से देखा ही नहीं वो गाने वाला कहां रहता है उसका पता लगा कर एडूस लियाओ मैम ओकी इंदू सबसे पहले तुम यही काम करें बाकी सब मेरे साथ चलो अरे यार बालू हम लोग जिंदिक बार इसी तरह से केबल का कनेक्शन देते हो कब तक जी रहेंगे यार अपनी रेंज में कुछ आ गई तो बदल लेंगे तूप जाए ये टीवी हो जाए वो टीवी हो मेरा नाम आता है यहां सू चैनल तुमने द जादव क्या ठीक से चैनल पकड़ रहा है कि नहीं तू देख कर बताना तो ऐसे बेसूरे सूर में बुलाएगा तो आएगा क्या अब मैं बुलाता हूं तू देखते रहा माधूरी माधूरी दीदी तेरा देवर दीवान अब क्यों बुलाया मैंने तुझे जो काम बोला करहा थो क्या है वह जो एंतार था वह किरता यह क्या नहीं किर रहा है अरुलां पिर की यह द्लय जो होते ही वाएट कर खुट को चैनल को कर। समझ कर आक्टिंग करते रहते हैं ये बात है अच्छे-च्छे मर्द लोग भी ना माथे पर बिन्दी लगाकर मर्द होने के बाबजूत और तो कि आक्टिंग करते हैं अरे ये बात तुज जानता है के नहीं जानता बालू ना जाने अच्छक इसका मुझे करके उठाता सन्य यहां पर होगा आप दो इन्यार मेनत करेगा दिन में आराम करेगा बता है मैं ने उसके जिन्दगी पर तरस खाकर केबल टीवी का कॉंट्रेक्ट उसको दे दिया तो उसके तुझे सब कॉंट्रेक्टर बना पंडित क्या है यह कब से सोया पड़ा है चल उठाई से नहीं नहीं हमारा सनी है यह राद भर इसने गाना गाया अभी सोया है लेट नाइट को लाइट चली गई थी ना इसलिए इसको अभी मत जगाओ वो तो ठीक है पंडित कस्टमर कैसे आएंगे तुझे चाय नाश्ता च जाएए तुम अपना धंदा देख रहे हो उसको यहां पर लागर को पटक दिया अगर मेरा दन्दा चौपट हो गया तो अगर तुझे इतनी तकलीफ हो रही है तो तुही बाजु में उठाके रहे खटिया समेथ यह तो अपना बजु ठाकर मेरे सर पर लाग गया वैसल ल अध्यारा उठाई इसको अध्यार तुझे अकल है क्या इसको कहीं और ले जाकर नहीं रख सकता आरे यार करम फुट गया ओए सुवक्कड ते लटाई से राद बर कहा मरने गिया था क्या मालूम कि अध्या अध्यार अध्यार कि अध्यार में अध्यार कश्राइश आध्यार में ध्यार तरफ्यार में कि अध्यार कर रहा है नहीं पहचाना निक्कर वाला भाई को तुमने सलाम नहीं किया मसल दूंगा गलती हो गई भाई दोबारा ऐसा नहीं हो पहले गलती इसलिए माप कर रहा हूँ जो तो हूँ है निक्कर बाला भाई इस तरफ आ रहा है जब तक वो पैसा नहीं दे उसे मटन नहीं देना भाईया ओई सेरिया का गुंड़ा है जानते हो फिर भी पंगा क्यों ले रहे हो कुछ देकर जान छुड़ा लूना ए चुप रहा है दॉकर जो बैशन के अब यह तक तो सब कुछ ठीक था चलेगा ही अपने आज मीं से चाकेब बतन भीजवाँ है पहले चुकाओ पैसा लाओ क्यों कियो इससे तू पैसा मांग रहा जानता है यह निकर वाले भाई से तू पैसा मांग रहा है तो मुस्षे बड़ा कर भीजवाते है तो जवाद क्यों नहीं दे रहा है यहीं मटन चाहिए नहीं तो समझ लेना बीना पैसा लिए तुम मटन नहीं देगा ऐसा जीद मत करना है इधर ही मैं तुम लोगों की चुट्की बजाकर बोटियां कर दूँगा अरे यह क्या बखे जा रहा है सुले मैं मुझे भागने के लिए कह रहा है मरी वे बक्रे बिशने वाला तुम मुझे भगाएगा तुम मुझे भगाएगा तुम मुष्पर तुने चाह पर उठाया सिर्फ उठाया नहीं काट भी दूँगा तुम जいたव भी दूँगा कर दो तुम लिए त्तुम मुझे इस दर्शन धिया करो थुम्हे तुम्हेए तुम्हें जर्डशन दिया करो मैं तुम्हें के बीच्टना आइज ह्एगा प्टना एस या यह क्यों है तुम्हें ज़िंगा ड़ करी लिए कि भी दरशन् skirtरों कर में दे दूँगा क्या अब आले घर में तो टेवी भी नहीं है यहीं कहीं वो गाने वाला रहता है कहां पर इंदू हाँ मिल गया मैम वह उस टाइटन बोट के नीचे उस दिन गाना गा रहा था अगर तुने उससे देखा नहीं तो पहचाने की कैसे हम किसी से भी पूछ लेंगे मैम ठीक है अरे अरे तो नहीं चल सकता क्या तुने देखा क्या खुद अंदर जर्शा चलाता है और मुझे कहता है चल जा स्क्यूज मी येस प्लीज हमें किसी का पता पूछना है मुझे 86 रुपीज चाहिए वो तो मिल जाएगा रात में यहां पर एक लड़का गाना गाता था आप उसे जानते हैं कान सनी ओ उसका नाम सनी है उससे तुम्हें क्या काम मेरा ना मिंद्रा है पास कई को अलेज में पढ़ाई करती हूं हमनी अनाथ बच्चों की मदद के लिए प्रोग्राम अरेंज किया है उस फंक्शन में उसी लड़के से गाना गवाना है इस वक्त वो कहा मिलेगा वो मुझे नहीं पता वो नालाइक के वलाद का होगा उसे ही पता होगा मेरे सामने आने तो उसकी टांग तोड़कर उसके हाथ में पकड़ा दूँगा खाने का ठीकाना नहीं कानगा अरे तुम यहीं खड़े ओभी एक बार मिल जाएगा तो बाह डालूंगा अलो अगर आपको एड्रस पता है तो बताइए नहीं तो अनाप्शना बाते मत करिए मेरी मर्जी मैं उसकी बोटिया बना करके गोटिया खेलूंगा उसको फाइव स्टार होटल में ले जाके बरतन साफ कराऊंगा चाहे मैं उससे आर्गुमेंट करूं यह सब पर मारू उसके वराइटी वराइटी की अर्गुमेंट मेरे पास है उसे रोकने वाली तुम कौन होती हो आई वांट एटी सिक्स रुपेज देखने में तो आप एक शरीफ इंसान लगते हैं लेकिन बात करने की तमीज भी नहीं से आपकी ओपिनियन क्या है मैडम वाइट और पहने वाला सब शरीफ होता है इसका कोई सबूत देना होगा आपको आई अल्रेडी टोल्ड यू आई वांट एटी सेक्स रुपेज गिव में फास शाट आप इंदू अप्लीज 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 से मेरे टी सिक्रुपीज दो बीक मंगना बन करो चलो इंदू मुझे मेरे हक का 86 रुपीज दहीं दिया और भरे बाजार मुझे इंसल्ट भी कर दिया इस वेरी बैड आप जल्दी से यहां से जाईए आगे ट्रैफिक जाम है मैं यह सोचा था आज करेक्ट टाइम आफिस पहुंचूँगा कौन है वे जो रोट पर टेढ़ा खट ये डाल कर सोया है आखिर कौन है ये सेगनल से तो ऐसे ही पड़े चानू इसकी तो ये रुख जाओ लगता है रात को कोई इसका मडल करके इसे खाट पर लिटाके बीच रोट पर छोड़ दिया है देखते ने उसके खाट पर चापर है देखो भाई चापर में खौन भी लगा है अरे लगता है इस इलाके में खतानाग भाई लोग रहते हैं यहां पंगा नहीं चाहिए उसको वह ही पड़े रहने दो मुझे नहीं जाना है अरे आगे तो बालो तिक जाम है एक्स्क्यूज मी यहां पर इतनी भीड क्यों है कोई गुंडा सड़क पर खटे डालका सो रहा है उसके बाजू में खून से लटपस एक चापर भी पड़ा है यह क्या है मैम कोई गुंडा यहां पर आकर आराम से सो रहा है और पबलिक खड़े उकर तमाशा देख रही है इंडू हमें इससे क्या लेना देना है तुम चुप रहो मैं बिल्कुल चुप नहीं रहने वाली मैम यह रोड किसी का बैडरूम नहीं है मैं अभी जाकर उससे करने बताती हूं हाँ है है हिंडू रुको करने वो लपने में फंज जाएगे उसको रुको कि चलो इंदू हमें लफड़े में नहीं फासना है चलो यहां से चलो इंदू चलो रहने दो उसे इतने सारे लोग यहां पर खड़ें कोई कुछ बोली ही निया फिल्म चल रही है कि यहां पर उससे सबक नहीं सिखा सकते चलो जो पर आपके अज़ा क्या बात है यहां मेला कैसा लगा हुए है यहां मेला नहीं लगा है आपीच सडक पर खटिया डालकर सुरेथ हैं मैं यहां खटिया के साथ कैसे आ गया क्या बात है मेडम तुम पर भड़क रही है समय है गुरू समझ गया चल चल अपना काम कर यह जापर यहां पर कैसे आ गया अउटो तु गाड़े निकाय यार मैडम आप तेठिये चुबए चलो आउ ना इंदिये दज्जा आओ कि आधिowej करण शोक लगने से मर गया मरने पहले वह अपनी जान बचाने के लिए उपकर ngos है तुम जैसे शरावियों की जान बचाने के लिए अपने दुकान पर ताला लगा दिया जांतों मैंने इतना बड़ा करदम इसलिए उठाया क्योंकि हमारे देश के शरावियों कोई यूनिटी नहीं है यूनियन मीटिंग चल रही है तुम शोर मत पजाओ यावर मैं अंदर अंदर कॉन बंध है शेटर उठाके दिखाओ भी तॉनिक नहीं पर इसलिए तो यूनियम बनाने की मेनत कर रहा हूं मैं कॉन है पर मेरी परमीशक की मेरा शटर खोड़ रहा है हलो सन्नी सहाब नमस्ते जी तो बताईये जनाव अब तक कहा चाप क्यों रहे तेरा यहां खाकर केबल टीवी का कनेक्शन लगाने का कॉन्ट्रेक्ट मैंने तुझे दिलाया लेकिन मेरे धंदे में तुने मुझे उल्टेमू पटक दिया अब तक तेरे पिछे किस्ता पैसा बरवाद पता तुझे अरे मैं भी इंसान हूं यार मेरे अंदर भी इंसानियत बाक्की एक वाटर दे क्यों रे तुभी हमारी उनिमने शामील हो गया है क्या इतनी सुभा सुभा आखर शुरू हो गया चोटू इसका धकने से घुमा कर नहीं खुला जाता इसके लिए स्पेशल टेखनीक होता टेखनीक ला तंट ये ले तुमारे लिए तो मेरे लिए एक्स्क्रूज में वाटर जाते ही मैं सब कुछ भूलिया यह मस्तमाज लेना तुम मेरे केबल के पैसे लाव बाबो आई एधर आया कॉम्रेट्स बहनी हो गई तुम लब भी शुरू हो जाओ तुम मेरे पैसे नहीं दोगा तुम शराब पीकर बेहोश होकर रोट पर पड़े होगे तो कोई चुरा लेगा तुम्हारे पीछे लोग तुम्हारे बारे में क्या-क्या कहते हैं पता है इसलिए केबल के पैसे करके अपने पास रखें चाची को देने के लिए ओरखें को पस्छाट बारे में इतने जादा अच्छा सोलता है और मैं क्या पारे मना कि बाला अमिझारा क्यों से ौर्टे के वी लड़के इंद्रा नाम है उसका, पास के कॉलेज में पढ़ती है, अनात बच्चों की मदद के लिए वो लोग ये प्रोग्राम कर रहे हैं, तु वहाँ पर गाया इसलिए तुझे ढूंड रहे थे, उन अनात बच्चों के प्रोग्राम में तु न जा इसलिए मैंने उन्हें उल्टा स मूह तक नहीं पहुंची, उससे पहले इसलिप हो गई, लेकिन वो लड़की बहुत खूबतुरत और बहुत इशार्थ है, ये मुझे पता है, एक बार सामने आ जाए, तो मैं तुरन पहचान लूंगा उसे, छह, बिना पिये भी पागल हो और पीकर भी पागल, वाती जे, तू भी पागल है। लव ही जिन्दगी है, लव ही बंदगी है, तुझे ढूंद ये नजर, तन मन मैं हारी, बस जा सांसों में मेरी, तुझ पे जा मैं वारी, तु है जुन्प, तु है सुपू, तेरा रूप देखना सजना हम चाहे। लव ही जिन्दगी है, लव ही बंदगी है। बंदगी है जिन्दगी है, लव ही जिन्दगी है। कदमों में हैं तेरे दोनों जहां मेरे फूलों की खुश्बू से महके मेरी सांसे नस नस में मेरे मिसरी सी है घुली कोई अलसे तरे मीती है बोली तो है सकू मेरे समन का कर ले तो यकी तेरे मिना मैं जीना सकू तो है मेरी जिंदगी तेरा रूप देखना सजना हम चाहे सत्कम शिवन सुन्दरम मौं मंगलम मंगलम लव ही जिंदगी है लव ही मंदगी है तुझे ढूंड ये नजर तन मन में हारी बस जा सांसों में मेरी तुझ पे जा मैं वारी तु है जुन्दु तु है सुन्दु तेरा रूप देखना सजना हम चाहे सत्यम शिवन सुन्दरम मौं मंगलम मंगलम लव ही जिंदगी है लव ही बंदगी है अरे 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 क्या लड़का लेडिस ट्वालेट में जाग रहा है चलो अंदर चल कर बताएं अरे यार रुकना यह अन्या है सच क्या रहा हूं केबल क्लेक्शन लगाने के लिए उस बेवड़े को हमारे पीछे लगा कर खुद लड़कियों के पीछे घुम रहा है अपना क्लेक्शन विट करने ऐसा नहीं चलेगा यह मैं भी जानता हूं चल माचिस ला नहीं है नहीं है एक्स्क्यूज मी बेप आप लोगों के पास माचिस है क्या मैं क्या ऐसी वैसी दिखती हूं जो मुझा माचिस मांग रहे हो इतनी चुप चाप बकवास बंद कर रास्कल क्या चूता मार के गई है देखा च्छी कैसे मर्दो पराई-णारी पर नजर डालते हो शरम नहीं आधी तुम्हें तेरे चेहरे में कुछ बदलाव सा नजरा रहा है वो क्या है ना सारी मरदानी निशानिया हटा दी है सेवन ओ क्लॉक ब्रेट से शेव करके सारे जिस्में के बाल भी हटा दिये अब मैं कैसी दिख रही हूँ यह तेरा लुक कैसा है तुम्हारी मुझे भी मुझे बहुत खलने लगी है तुम समझते नहीं हो ना मैं ब्यूटी पालर जा रही हूँ आइब्रो का शेप चेंज करवाने चलती हूँ टाटा अरे आइब्रो शेप मर्द लोग भी करवाते हैं क्या अबे चुप क्या मालूम अब भाई जरो सुनो भाई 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 मुझे गांधी नगर जाना आए भाई आप लोगो पता है जो राइड्रस तो बताओ ना मुझे वाई अड्रस इसको एड्रस बता दे हमारे पास इतना टाइम नहीं है इस शेहर का चप्पा चप्पा का अडरस जानने लाई एक ही अदमी है वो देखो महाई वो रहा है जा उससे पूछ ले ए भाई आप मुझे एक बात बताईए उसके गले में रुमाल बंदा हुआ है वो तो मुझे कोई भाई जैसा लग रहा है आप मिलवा दीजे ना मिलवा दू हाँ ओ बाला भाई इस महाशे को यहां का बाले नमस्ते भाई मेरा नाम सब्स्त्राइड है अच्छा याद रखने वाला आप बहुत अच्छा नाम है साय तो मैं भिंडी बजदी मजार के बाजी में चोर बजार है उसके बाजी में चिल्दी बजार से हाँ जाना कहा है गांधी नेकर के गडियाल पहुआ कंगार के तू वहां जाएगा गड़ियाल में टाइम देखने के लिए वहां पर एक चोक रही है मैं उसे ही देखने के लिए जा रहा है तू फिकर मत कर सही जगर पहुचा दूगा जल तुझे मैं सही रास्ता बताता हूं यह क्या लटक रहा है रेलवे ब्रिज से अभी खरीदा है 15 रूपीज में उसके साथ यह फीटा भी फ्रीमियम मिला है जो लटक वाइगा यह बहुत जल्दी है ड्रस बता दो बैट जा बत जाना हम है समझ गया उसके आगे एक नाला है वही तो जगह है हां यह सामने तुझे मौल दिख रहा है वह क्या है समझा नहीं वह बिला टेंपल है वह जहां पहले थे वही है जैसे जैसे उनके बाद दॉलत बढ़ती गई तब उसने बनाया था अग्या जी तुझे करना है जोड़ का प्रनाम करो गोविंदा गोविंदा ऐसे ही रहुंगा जी अब देख लेट लेट से राइट प्र गली में मुड़ जाने का तू यहां पहुंच गया यह भंगार कली संटर पहुंच गया उसके सामने है शमसा तो तुम्हें वार आना है क्या नहीं मुझे जीना ह आसी एक गूंट्ये से सारे रास्ते सारी बताइन अब यहांने वहां जोड़ी पहुंचा ने करिया है। चुक्रिया जी मेरा महां वेटिंग कर रहे होंगे चलता हुझी जरा रूप अपने बात कि लिए इस एड्रेस के लिए अगा तुर टैक्सी में घुमा होता था चार सब चारीश रूपय होते हैं मैं सिफे एक सो रुपय मांग रहा हुझ तो नहीं कर रहा हैं तो तो नहीं मिलता तो सस्ते में अपनी जगा पोच गया यह मैं था जो तो तो पुंच गया जाबे आप अपनी जगा पॉंचा दिया नेकर वाले क्या वे देख लिया ने मेरा कमाल आगया डमाल ए मस्तान यली तयार कर एक किलो की मा आ रहा हुआ है हाँ कि वेनायक जी मेरे फ्लावर गार्डन में रहेंगे क्या कि देवा वेनायक मुझे अगर स्टेश पर एक बार गाने का मौका मिल गया तो मैं गायक बन सकता हूँ इसलिए इस बाग का ये फूल आज में तुम्हें अर्पित करता हूँ पता है आज मैंने तुम्हें इस फुलवारी में लाकर क्यों बिठाया है इन फूलों को देखो एक एक फूल लड़कियों की तरह खुबसूरत है मैं यहां जब भी आता हूँ यहां के हर कली मुझे बड़े प्यार से देखती है यह बाग प्यार की निशानी है जो मुझे मेरी माने भीजे हैं इस बगीचे में जब तक बाहर है तब तक मैं समझूँगा मेरी मा बहुत खुश है तब ही तो यह फूल में तोड़ना नहीं चाहता है इसलिए यह फूल तोड़ने के बजाए मैंने यह सारा का सारा बगीचा तुम्हारे चाड़ों में रख दिया है जिससे मुझे फूल तोड़ते समय दुख भी नहों और आप यहां पर रहे कर खुश भी रहे ओके अश्चराइब तो प्रफिर में क्या करूं बता यह नमस्ते कर नमस्ते सर्ज क्या बात है कौन हो तुम मैं श्याम मुझे आपसे थोड़ा काम है केबल करनेक्शन लगाना है यह नहीं सर लव कनेक्शन करवाना लो मुझे शरम आ रही है जी अरे वो बीच वाले लगता है सिटी कबल के स्पॉंसर आया है तू थोड़ी देर कंट्रोल मेरा मुझे इंसे बात करने दे बोलिए भाई आपका कनेक्शन कहां लगाना है वो क्या है न भाई पास वाले कॉलेज की अनीता नाम की लड़की से प् पूलडाउन बाबा वैसे हमारा असल काम क्या है समाज सेवा करना ही ना जूते चपल खाते रहो और मजे करते रहो तो मैंने समझाया ना तेरी विज़ा से मैं चूप हूँ चल कहीं और चलते हैं चल बे रा जल बे चल यह है अर्मूट खराब कर दिया अरे अरे मेरा बोट आ घंप देख लिया चल ना देख लिया तुम यहां ता töण्टे प्रोग्राम में तुमने बहुत आच्छा गाना गाया नोती हमता ही नहीं तहीं तुम अच्छा गाती हमाली तो पता ही नहीं था सिर्फ एक windows डिल में तुम कोलेज के स्टार बन गई था सिर्फ के जूबा पर सिफ तुम्हारा ही नाम है इस तारीफ का पूरा श्रे सनी को ही जाता है उसी का गाना मैंने गाया जो लोगों को बहुत पसंद आया है अगर वो खुद गाता ना तो प्रोग्राम की बात ही कुछ और होती कोई बात नहीं इस साल हमारे कॉलेज के फंक्शन में चाहे कुछ यह बहुत है है कि उदर देखना वांचेट अनीता थॉर्ट बी एस सी शाम यह अनीता उदर तो देख तेरे लवन नहीं तेरे लिए बुलावा भेजा है तुझे देखने के लिए तरस रहा होगा, इसलिए बुलावा भेजा है अरे इंदू, ये तो पागल दिवाना लगता है, तो जल्दी जा मिल उससे इंदू, एक मिनिट ओके ये इतना खतरनाक आइडिया इस्तेमाल करेगा, मुझे पता ही नहीं था प्यार प्यार करते रहने से कुछ नहीं होता है, उसको सक्सेस करने के लिए आइडिया लगाना चाहिए क्या आप सही कहने है बॉस, क्या वो आएगी, आपको यकीन है, वो इससे पढ़ लेगी तो जरूर आएगी नहीं आई तो, नहीं आई तो तुम उस तरफ से जाकर उसे मिलने के लिए तयार रहना ये शांप, ये कौन सा तरीका है बुलाने का? अनिता, संगीता टॉकिस में नई फिल्म लगी है, मैंने सेकंड शो के दो टिकेट लिए हैं, जल्दी आजा मैं यहां से छलांग नहीं लगा सकती अरे, इसकी क्या जरूरत है तुझे, मैंने ब्लैक से टिकेट लिए हैं तुम्हें फिल्म देखने में इतनी जल्बास ही क्यो है, मैं पढ़ाई छोड़कर नहीं आ सकती अरे सर, आपने जो मेरी हेल्ब की है, मैं उसको कभी नहीं भूला पाऊंगा भूलना भी नहीं चाहिए सर, एक छोटा सा नहीं क्यों बस यह रख लीजिए अरे यार, तुने समाज सेवा की बात की थी, इसलिए मैंने इसकी हेल्ब की यह पैसे दिखा कर मुझे दलाल साबित कर रहा है तेरी वज़ा से मैंने यह काम किया है पोस्ने ना गया सन्नी को उसकी माने मनी ओडर बेजाओगा मेरा तो आज मिल जाएगा, तेरा कितना बाकी है मेरा तो छोड़ तेरा कितना बाकी है प्रोपेरा कितना है तुम क्यों फिखर कर रहेों। लगता है सन्नी का मनियोटर राया है, चलो यार! यह लो तुमारे प्यासे! रेल काडी इंजिन से चलती है सुनले जिन्दगी की ये गाड़ी चलती है नोट से रेल गाड़ी इंग जिन से चलती है जुन ले जिन्दगी की ये गाड़ी चलती है नोट से खरा खरा है ये नोट हाथ में थागिन ले तू हरा हरा है ये नोट हाथ में थागिन ले तू अर बोलो मेरे भाई इस नोट किजै अर बोलो मेरे भाई हर बात किजै रेल गाड़ी इंग जिन से चलती है सुन ले जिन्दगी की ये गाड़ी चलती है नोट से से चलती है से चलती है दौलत हो तेरे पास तो होगा वही जो कह दे तू दौलत हो तेरे पास तो होगा वही जो कह दे तू दौलत हो तेरे पास तो परिया भी पट जाए गुरू पैसे है तो हर भल तेरी चलती पैसे है तो दुनिया तेरी सुनती पास तेरे गाड़ी हो तो फिर वो लड़की पटी पास तेरे साइकल हो तो फिर वो लड़की कल्टी पास तेरे गाड़ी हो तो फिर वो लड़की पटी पास तेरे साइकल हो तो फिर वो लड़की कल्टी रेल गाड़ी जिन से चलती है तुन ले जिन्दगी की ये गाड़ी चलती है नोट से आयो रामा मैं चलू जब कुडियों की बात न समझो पैसा फिर किस काम का है अरे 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 हाँ जब कुडियों की बात न समझो पैसा फिर किस काम का है ये दॉलत भी कहीं पे लपड़े का बन जाए भजे डॉलर ले लो बेस दन रूबी लेना सब कुछ देखे कर लो खाना पीना पास तेरे पैसे हो तो नख रे ये सब सहती हर घड़ी बाहों में तेरे फिर आके मा चलती हो बाक तेने पैसे हो तो नखने ये सब सहती हर घड़ी बाहों में तेरे फिर आके माँ चलती रेल काड़ी इंजिन से चलती है जुन ले जिन्दगी की ये गाड़ी चलती है नोट से हरा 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 है ये नोट हाथ में हागिन ले तू हरा हरा है ये नोट हाथ में हां गिन ले तू अर बोलो मेरे भाई इस नोट किजै क्यों भाई सनी सबका सेटल्मेंट हो गया क्या वैसे लगभग तो सब सेटल हो गया है ये ले तेरी चाह और जिमी के लिए दूद्ध ओके ये जिमी ये ले दूद्ध पी यह बहुत बड़ा ने आये हो रहा है समझ में आये कि सबका करजा तुने चुका दिया अरे कुट्धे को दूद्ध मिला रहा है जब इंसानों को पीनों को नहीं मिलता कैसा इंसान है तू लेकिन एक बात मेरी समझ में नहीं आ रही है तेरा फर्ज बनता है कि आम मेहनत करके कमा गाव में रहने वाली अपनी मां के पास दो-चार पैसे भीजवा वो करना तो दूर उसके बजाए उन्हीं से यहां पैसे मंगवा कितना कड़ता है पर मा के दिल में मेरे लिए कितना प्यार है यह कभी सोचा है वो सब्सक्राइब वाले को तेरी मां के प्यार से क्या लेना देना है रहे देखो चाचा मेरी मां के सिवा मेरा कोई नहीं है और मेरी मां का मेरे सिवा कोई नहीं है पिता जी बच्पन में स्वर्ग सिधार गए और पालन पूशन मेरी मा नहीं किया अपनी मा को सुख देने के लिए ही मैं आज यहां पर हूँ यही छोटा सा मेरा सपना है अगर मेरी माने महनत नहीं की होती तो आज मुझे महनत करनी परती है मैं नौकरी नहीं करता है इसलिए मा मुझे खर्चे के लिए पैसे बेजती है कल मैं पैसे कमांगो है तो मा खुश हो जाएगी चलो ठीक है छोटू तुम मा बैटी के खुशी इसी में है कि वो रोज तुम्हें मनी आडर बेचते रहे इसने मुझे क्या लेने देना I want 86 प्लो तुम्हारे चखने के काम आए यहां इभी सही का आच अश्यूदिा के लेकर आए सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें तुझे धूण्ड ये नजल तनमन हम हारे बस्या शुई सन्नी हुँँ सारी एक्सक्यूज मी, येस, तुम्हारा नाम सन्नी तो नहीं, इतनी खुजूरत लड़की मुझे दुबारा जिन्दिगी में नहीं मिल सकती, ये चांस मुझे मिस नहीं करने चाहिए, येस, सर, बताईये न, आर ये सन्नी, ओफकोर्स, वैसे तो मुझे सन्नी बाबू, छोटे सरकार, इन सब नामों से बुलाते हैं, कुछ दिर पहले ट्राइल रूम में आप ही गाना का रहे थे न, गाना आपने सुना था क्या, सुना था, अच्छा लगा, अच्छा लगा, अच्छा लगा होगा तो उस गाने को गा क्यों से थार्ड़ कर दो क्या है, भूल कोई मुझे ना हो जाये। युथ लवली बबबबू इडियोट कितना दिन हो गए बेडू, तेरे को देखे हुए ठीक है तो है इस नॉंसेंस को लुकानाम है क्रिशना जैसी नीच हरकते हैं, वे ऐसा देखता भी है चल बेडू, चाय पी के बाद करते हैं नहीं यार, मैं थोड़ा जल्दी में हूँ बस मिस हो जाएगी या बस मिस हो जाएगी या बस में जाने वाली पोटी मिस हो जाएगी ए क्रिशना, एकदम पठाका है रे, बिल्कुल होट केक, मजा ले ले ए, क्या यार, सुधराने अभी, आज भी तेरी वही मेंटिलिटी है अरे, उसके विना लाइफ में क्या मजा है रे हाँ, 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 चिकनी, पिल्भाइब, ओके, निकाल-निकाल ए, तेरी शादी फिक्स हो गई, उन्हे बताये क्यों नहीं? वैसे सोचा था कि वेडिंग काट छपने के बादी बताऊंगी यह क्या बात हुई कम से कम मुझे तो बता सकती थी ना तेरे बगेर शादी हो सकती है क्या सबसे पहला का तुझे ही दूंगी इंदू एक छोटी सी रिक्वेस्ट है क्या हमारे मैरेज रिसेप्शन में तुझे गाना गाना पड़ेगा मैं हाँ उस दिन अनात बच्चों के प्रोग्राम में नहीं गाया था तुने जहाने दे उस दिन प्रोग्राम में गाना गाने वाले बीमार पड़ गए थे पिर सन्न को ढूंड़ा और वो भी नहीं मिला इसलिए मजबूरियों मैंने गाया वो मेरे काने की इतनी इज़्जत करती है आज मैं उसे बता देता हूं कि महीं सन्नी हुए वह सम मैं नहीं जानती है तुझे गाना ही पड़ेगा प्लीज मुझे बख्षते मैं तुझे नहीं Julhat Ji हो अच्छी तरह जानती हूं तुझे तुम अपने आप को समझते क्या हूं किसी के साथ भी कुछ मिए क्र लोगे यह तो बता मैने क्या क्या करतार एक स्ट्रोंग सूपर डश्चाय मुझे कड़क मलाई मारके खाली दूद्की सुनो मुझे असली दूद्की कॉफी चाहिए थोड़ा सा भी पानी मत मिलाना अच्छी नहीं लगती जिसको जो भी चाहिए यहाँ पर सब कुछ मिलेगा लेकिन पहले रोकडा निकालो अकाउंट में लिख लेना लिख लिखके पूरी किताब खत्म हो चुकी है भाई अकाउंट नीचे नहीं आ रहा है पैसा दोगे हमत होटल कैसे लोग है यार है यह बहुत दिद्धी है ऐसे नहीं देगा सनि को भलाते हैं काम हो जाएगा एसनी कि इढ़ सा इसा दोड़ी कुछ तोच रहा है तुम लोग शांत नहीं रह सकते तोच रहा है तुझे कैसे मालूम रहे है यह समझने वाला दिल मेरे पास है एक बार इंसान किसी को दिल दे देता है, तो वो दिल ही दिल में बात करने लगता है, एक दिल वाला ही उसे समझ सकता है, एक दिल वाला ही जानता है, कि एक दूसरे दिल वाले के दिल पे क्या भीत रहा है, अरे हमको फागल कर देगा यार, अरे मेरी बात सुनो, हम तुमारे स तेरी कविता मैगजिन में छपी है देख ना या तेरी कविता मैगजिन में छपी है सच्छी हमारी इंदू कविता भी लिखती है क्या तु एक अच्छी सिंगर ही नहीं अच्छी राइटर भी है यार आश्या भूमी मैगजिन में आना बहुत बड़ी बात है वाहाँैन। वुक्रेट्वेशन से भी चुछज़ ए उडिए एगापूंगी नगहीं, लुगधा नीदेश कुम्रेशन से भी चाहिए महीं। अंध्र भूमी तो अध्युनों के माट्राइस दूता है। कि घटाओं में तुम्हें देखा है सपनों में तुम्हें पाया है इंदू हम सब के तरफ से तुम्हारे इस खुशी के मौके पर एक जोरदर पाची करेंगे हम लोग सम्मिलकर कर दो आका ओष्षित करेंग। हर घड़ी तुछ को ही सोचूं, ख्वाबों में तुछ को ही देखूं नजर से दिल में तुम हुत्रों, कभी तो धड़कने ये सुन्दों ओ प्रिया ओ प्रिया हर घड़ी तुछ को ही सोचूं, ख्वाबों में तुछ को ही देखूं रोजी सपने आए तेरे सनम आके मिल जाँ आके बरसे, मन ये तरसे, दिल को न तड़पा तेरी बाते लगे, तच को देवानगी, मैं न जानू सनम क्या है ये अश्की ओ पिया, ओ पिया हर घड़ी तुछ को ही सोचूं, ख्वाबों में तुछ को ही देखूं हर घड़ी तुछ को ही सोचूं, ख्वाबों में तुछ को ही देखूं सक्षों हरें कि पिखली तुछ को ही स kilo गlorवे चाहत भरी नजरे नहीं दिल बल का पर्वन तुम ही कहो मेरे सुनम कैसा ये बंदन तेरी चाहत से है ये मेरी जिंदगी मेरी सांसों में हर पल तु है पसी ओ प्रिया ओ प्रिया हर घड़ी तुझको ही सोचूं खाबों में तुझको ही देखूं नजर से धिल में तुम मुत्रों कभी तो धड़कने ये सुनलो प्रिया.. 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 कि प्रियां कि देखने कि देखने कि देखने कि कोशिच कर रही था वावा वाव वाव क्या गाना गाया है भाई भगवान ने तुम्हें सुरो का अम्रित दिया है यह पंडित तुम्हें स्पेशल चाय पेश कर रहा है पियो पेशल चाय हमारे लिए नहीं तुम लोगों को सुलेमानी सुलेमानी विदाओट सुगर विदाओट मिल्क आरे हमें वही देदो लेकिन जल्दी देदो हाँ है है तुम लोग का लिडर कौन है माधुरी यहनि कि मैं और कौन है अब चर्वी चर्गी है इस जब से बता दो तुम लोग के लिडर कौन है अपने आप को तिसमार खासा मचता है कौन जो मेरी बहन से प्यार करता है उसका नाम पता बता मुझे करतार कि लिडर मैं ही हूँ देखिये आपके लड़की उस लड़के से प्यार करती यहें दोनों शादी करना चाहते हैं, अगर आपने शादी से इंकार किया, तो आपकी लड़की जान भी दे सकती है, दो फ्रेम करने वालों को जुदा करने से कुछ नहीं होगा, उनकी शादी करा दीजिए, इसमें बुरा क्या है, वो मेरी लड़की है मैं सोचूँगा, मेरी मर्ज नहीं बता बे, नहीं बताया तो क्या कर लेगा, काट डालूंगा, तमीज से बात कर, काई की तमीज बे, ये उस लड़की की मर्जी से उसकी पसंद के लड़के से उसके शादी करवाके उससे जिन्दगी देना चाहता है, और तुम उसके खिलाब जाकर उसे जिन्दा एकन ची जिन्दा पसके रहे सबसुंदे है, येसरा नहीं ज्याों की की मर् poserे मकारी, ये जिन्दादी उसके एहाँ नहीं जारा है, उसके ण्मारे ग्म ओता ऌका भीस मेर दिन्द काम प्रोपता उसके जिंदा इज ढेप कर दो कर दो कर दो कर दो कि है आ दो चल आ इस अ अ कि अब बोल जिसकी ने भी मेरे पर हाथ उठाने के कोशिश की है उसे हमेशा के लिए गाउच होने के लिए मजबूर करती है मैंने आउट आउट अब अब निकर है है एए सारे गाउं में अकेला मैं ही हूँ मेरे निकर को हाथ लगाने वाला कोई माई का लाल पैदा निवाज है अपनी नेकर निकाल कर दे मुझे मेरा पसीना पोचना एला आया बड़ा निकर वाला भाई निकर वाला कि वाला प्रूबूबूश्स है? रास कंटन्पा गुरू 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 क्या बात है आज अपना चेरा चुपा के जा रहे हो सॉरी मैं नहीं हूँ कोई मुझे आवास ददो आज के दिन नहीं पीने का फैसला क्या है मैंने रहने दो गुरू ना मैं इसे मान सकता हूँ ना इसे छोड़ सकता हूँ कोई बात नहीं है तुम अपने आपको सुधानना चाहते हो तो मुझे क्या तकलीफ है गुरू यह बोतल खुल नहीं रही है तो फिर इस तरह से पकड़ना चाहिए नीचे से दो फटके उपसे दो जटके उसके बाद फिर इसको घुमाओ यह क्या है यह क्या है पागल कई का लिए पकड़ इसे गुरू एक हिसान और कर दो ना थोड़ा साथ दो ना गुरू टेश्ट्र रहों की बार पत्थर के लकी अरे कोई बात नहीं मैं अकेला ही पीऊंगा यार तो एक लड़की ने उसे बहुत सरहा और अपने सरा आखों पर रखा उसका नाम है इंद्रा लेकिन उसे नहीं पता कि वो गाना मैंने ही गाया है और जब भी मैं उसे यह बताने जाता हूं तब कुछ न कुछ अन्होनी घटना घट जाती है और मुझ पर मुसीबत आ जाती जब तर कुछ से पहचान होगी तब तक लगता है बहुत देर हो जाएगी खेट जो होगा देखा जाएगा तुमने जो पैसे भेजे हो वो मुझे मिल गए तुम अपनी सिहत का ख्या लगना तुम्हारे जवाब के इंतिजार में है तुम्हारा बेटा सनी क्या सनी मनी ओडर है क्या मनी ओडर आता है तुम मझे बक्षेश देते हो भेज रहे हो तुम्हें नहीं दोगे क्या क्यों नहीं दोगा पैसा ही चाहिए न अरे रहने दो बेटा ये क्या चेटी लिग रहे हो मैं पोस्ट कर देता हूं तुम मनी ओडर कर दो ओके मैं टाई कर दो एट कर्या क любим को कि कर कि एुँ है हुत हुत है बख्यों अोस प्राइब एंज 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 ए रज को में एंजा जब एंज। एंज से छोल लगका एंज झाले यह सही है यह दिखो रमा मैम कहा है नमस्ती मैम आओ इंदू मैं तुमारी राह देख रही थी लेकिन मेरी राह क्यों कॉंग्रेट्स करने के लिए नहीं समझी क्या इस साल भी कॉलेज में तुम ही फर्स्ट आई हो थैंक यू मैम तुम इसी तरह मेहनत करती रहोगी तो फाइ क्या करोगी डॉक्टर बनना चाहती हो नहीं मैम मुझे यहीं आई-एस की पढ़ाई करके कलेक्टर बनना है ठीक है उसके लिए तुम्हें जो भी गिताबी चाहिए तो तुम मुझ से आकर ले लेना थैंक यू मैम लेकिन इसके लिए और क्या करना पड़ेगा मैम वह मैं तुम्हें बाद में बताऊंगे है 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 कि उसके बाद क्या हुआ आप इंदू से मिले ग्या तो ये बात आपने को क्यों नहीं बताई तो कि इंदू को कहां मिले थे सर झाल झाल दिवा आज बहुत दिनों के बाद मैं इंद्रा को देख रहा हूँ जब भी उसे बताने जाता हूँ कि मैं ही सनी हूँ तभी कुछ ने कुछ अन्होनी घटना घट जाती है ऐसा कुछ करो कि आज कोई अन्होनी घटना नहों हूँ एक्स्कूज में कहिए कि आप मेरी थोड़ी सी मदब करेंगे कहिए मैं जरूर करूंगा मुझे जरा सड़क पार करा दो मुझे दिखाई नहीं देता इसलिए कह रहे हूं मतलब तुम्हें दिखाई नहीं देता जी हां मेरे साथ मजाक कर रही हूं मजाक नहीं कर रहीं है मैं सच कह रही हूं आइं मगधाइस कहीं जूठ तो नहीं बोल ऋयूं कैसी बात कर रहां जिसकी आखय ना हो वह जूट क्यों बोलेगा लिख after फ्रतने से यहिंडरी आखिं चली गई पाहि टो पाहि लोग नहीं कहते कि अअ नो रॉ local रहा जिBoy यता बόसरा किसी यहाज है ये नहीं आचाहिए यहाज आचाहिए का राज पर करें चल रहा है यह कर दो एक यह अन्या तो कि यह दीच रस्ते पर कहे चल रहा है मरने के राजाय का कर दो कि संदी कैसा होगा पता नहीं डॉक्टर नहीं नर्स हूं वो बताना जरूरी है क्या पपली गाड़ी से एक एक्सिडेंट हो गया था उस पेशेंट का रूम कौन सा है 106 यह जरूरी था पूरी की पूरी बाटल टुकडु में विख्र पड़ी है तेरे टुकड़े किसने की है सनी तेरी सद्धिक कमरे में या भी नहीं बदला आदमी बदल गया है तुम चिंता मत करो सद्नी को कुछ नहीं हुआ तुमें कैसे मालो जिस गारी से अक्सिडेंट हुआ था नव मेरी करने के बाद भी तु फुल बॉटल की तरह खड़ा हुआ है और जिसना एक्सिडेंट किया है वो तो एक कौटर में बदला पड़ा है वह भगवान इस कंफूजन ने तो मुझे पागल बना दिया है अब मुझे यहां कौटर कौन पिलाएगा बाइगा बाप्रे जब देखो क्वाटर और हाप की बात करते हो यहां भी प्योंगे क्या हुआ था पता है मेरी गारी के सामने सनी चला जा रहा था मैंने ब्रेक लगाए और इसने जंप लगा दी यह तो बच गया लेकिन इसके दोस्तों ने मुझे पकड़ लिया और मेरी यह हालत कर दी और मैं यहां पह प्रश नहीं हुआ और हमने दे दिया रखे इससे कुछ नहीं हुआ मैंने टेस्ट कर लिया था अच्छा तूने की टेस्टिंग वैसा टेस्ट करना तुझे आता है क्या मैं ड्यक्टर हूं यार् हाँ तुम डॉक्टर हो यह रूस्पीटल भी मेरा है सनी यह पिना सरपैर क प्रवाइब दोग्टर यह मेरे दोस्तों का प्यार है मुझे वज़े से उन्हों ने गलती कि उन लोगों की तरफ से मैं आप से माफिए मांगता हूं इट सॉलराइट चलता और मुंझ आप लोगों के साथ कयारम नहीं केलना है च्यों क्या हुआ तुछ bashश छोड़े तुम लोग यह खेल रहे हो अरे सन्नी तुझे और तेरे दोस्तों को यह आजकल आवारा समझ रही है यार मा जब मैं इंद्रा को यह बताने गया कि मैं ही उसका सन्नी हूँ तब मुझे इस बात का पता चला कि मेरे कारण उसकी आँखों की रोष्णी चली गई है इंद्रों को मेरे काने पर अभिमान था आज मेरी वजह से उसकी जिन्दगी बर्बाद हो गई है जाने अन जाने मैं ही उसका जम्मेदार हूँ जैसे भी हुआ हुआ मेरी वजैसे मैं उसकी बरबादी का जिम्मेदार हूँ और मैं इसकी सजा भगतने के लिए भी तैयार हूँ अभी मैं चुपती हूँ चुपती हुआ उस दिन तो डेड़ फीट का चाकू लेकर आये थे आज 90 फीट का तलवार लेकर आये रहे सन्नी प्रफब टेड चित थे आये रहे इंगार आये हैाः आये रहे रही ईंगा आये रहागा आये नहाते है कि उस दिन मैं तुम्हें अपने गुंडों के साथ मारने आया था लेकिन आज उस दिन की गलती के लिए माफी मांगने आया हूं कि मुद्य इंसां को अपनी गलती के लिए पशेयताप होता है तो उसे माफी मांगने की क्या ज़रत है। जारी पहले मेरे प्यार को स्विकार नहीं कर रहे थे, आज आपी की वज़े से स्विकार किया, बहुत जल्दी हमारी शादी होने वाली है सब, आप हमारी शादी में आएंगे तो हमें बहुत अच्छा लगेगा, बहुत अच्छा लगेगा, मौका मिलेगा तो अपना शेप्षन के दिन सनी से गाना भेगावाएंगे मेरा औरकेस्ट्रा थैंक यू सर्थ उम्मीद करता हूं कि आप लोग जरूर आएंगे नमस्ते नमस्ते चल बेटा तुने देखाना मेरा मास्टर प्रेंट शादी के दिन किस तरह मैंने तेरे गाने का प्रोग्राम फिक्स करा दिया मैं नहीं गाऊंगा अभी तक तो तु गाने के लिए मौके की तलाश कर रहा था अब तुझे क्या हो गया मेरा मन ठीक नहीं आज तक जब भी तु गाना गया तेरा मन ठीक था क्या आज जब गाने का अच्छा माओ का मिला तो तेरा मन ठीक नहीं है देख यार, तुझे गाना होगा, उनकी शादी में हम लोग सब चलेंगे, और तुझे गाना गाना होगा, समझाए? अपिय मैरवड लाइधा, थेंक यू गाने के लिए बोलो ना, गाने के लिए बलाना, तुचु पार यह गाना क्यों नहीं गा रहा है काएगा मैंने कहा ना बरातियों का सारा मूर्ट खराब हो रहा है और यह है कि चुप-चाप खड़ा है इसे गाने के लिए बोलो न आओ कर दो कर दो चला है जादू आई मिलने हे तू सजदा करूं हारू तो से कहूं आई मिलने हे तू सजदा करूं सनी गाना गारा है ना हाँ वही है हारा तुसे कहूं आई मिलने है तू सजदा करूं मिल गई मुझे किसमत से राहे मेरी मंजिल के सांसे मेरे जीवन की फ्रीत मेरी धड़कन की गम ये दिल के तुमसे मिल के मेरे सारे ढल गए हा मन में तुमसे मिल के दीव कितने सारे जल गए चला है जादू आई मिलने है तू सजदा करूं हा रुतों से कहूं आई मिलने है तू सजदा करूं हा रुतों से तू सजदा करूं ही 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 यू ही संग रहना उम्र भरत जाना सनम मेरी चाहत तुम हो तुमसे रह जहां तू ही मेरी दुनिया तू ही मेरा अर्मा सनम दिल की धड़कन सुन लो लो ना इंतिहां रहत तुमसे मैंने पाई हा तुमसे मिलके आया जीहां नैन तुमसे बाते मन की बोले सारी सुल्ले ओ चैन तुमसे मैंने दिलके पाए सारे सुल्ले चला है जादू आई मिलने है तू सजदा करूं हा रुतों से कहूं आई मिलने है तू सजदा करूं कालिदास मैं हूँ कविता मेरी तुम हो सनम तुम बसालो दिल में सुनदो तुम सजा तेरा मैं हूँ राजा दिल में मेरे रहना सनम मेरी राहत तुम हो मेरे तुम खुदा तुम मेरी चाहत हो तुम मेरे हमदम तुम मेरी राहत हो तुम मेरी धड़कन संग चल सनम युही हमारे सुन जरा हा रूप है चाद सा सनम तुमारा चला है जादू आई मिलने है तू सजदा करू हां रूतों से कहूँ आई मिलने है तू सजदा करू मिल गई मुझे किस्मत से रा है मेरे मन्जिल के सांसे मेरे जीवन की प्रीत मेरी धड़कन की गम यह दिल के तुम से मिल के मेरे सार ढल गए ओ, मन में तुम से मिल के दीप कितने सार जल गए बहुत अच्छा गाता है लड़का अधी मां मुझे इसके पास ले चलिए बेटा बेटा मेरी पोती तुमसे कुछ बात करना चाहती है थोड़ा वक्त दो कि बेटा वो आ रहा है नमस्ते सन्नी जी नमस्ते मेरा नाम इंद्रा है मैं यहां आपके पडोस में ही पड़ती थी मैंने आपको कई बार मिलना चाहा लेकिन मुलाकात नहीं हो पाई मेरे पिता जी संगीत के बहुत बड़े विद्वान थे इसलिए मुझे भी बचपन से संगीत का बहुत शौक है जब भी आपका गाना सुनती हूँ मैं अपने आपको भूल जाती हूँ सन्नी जी मैं बस आपको देखना चाहती थी मैंने देखने की बहुत कोशिश की लेकिन फिर भी नहीं देख पाई और आज आप मेरी इतने पास हैं लेकिन मैं अपनी आँखों से नहीं देख सकती एक एक्सिडेंट में मेरी आखें चली गई आपको देखना मेरी किसमत में ही नहीं था फिर भी आपसे मुलाकात हो गई आज मैं सच मुझ बहुत खुश हूँ हमारे घर में आपको एक बड़ जरूर आना होगा आएंगे ना हाँ कि एक भूट म्यूज है क्या गूट म्यूज है इंदू कहां रहती है पता चल गया है उसका पूरा एड्रेस मैंने ले लिया है मिल गया है इंदू का एड्रेस मिल गया है कहां रहती है इंदू कहां पे रहती है उसका पूरा पता हमने लगा लिया है इंदू का एड्रेस मिल गया है वो अपनी दादी के साथ एक इराय के मकान में रहती है इंदू के माता पिता नहीं है वो अपनी दादी के साथ रहती है उसके पिता जी बहुत बड़े संगीत हमने बता कर गलती की अपने हम उसको बताती और ना वो भाग था हाई यार की कशीश कैसी होती है देखना वो बारिश में भाग के चला गया हम लोग चलेंगे तो बीमार नहीं पड़ जाएंगे क्या होते है तो हो जाए ठीक है फॉलो मी ए बढ़िया तु इस गलत फहिमे में मत रहना मैं तेरा सारा समान उठाके बाहर फेग दूँगा तो यहाँ पर तुझे कोई बचाने के लिए नहीं आएगा अगर तुने किराया नहीं दिया तो फिर क्या हो सकता है ये तू जानती है अब हमारे पास कुछ भी नहीं बचा है वैसे में तू हमसे बहुत कुछ ले चुका आज तक तेरा बुरा हो नास पिटे तू बरबाद हो जाओंगा क्या बे अकलो जैसी बाते कर रही है मुझे तुने क्या समझा है मैं सनी हूं क्या सनी है मतलब बच्छोड़ से कुट्टे का बच्चा समझा था इतने लोग यहां पर गुंगे बनकर खड़े हुए हैं तू इतनी हिम्मत करके अंदार आ गया इसका मतलब तू नहीं जानता कि मैं कौन हूँ कौन है बे तू इन लोगों का रखवाला हो आँ यार ऐसा नहीं लगता है इसको कहीं देखा है गौड़ दिल्ला दादी मा प्रब्लम क्या है मकान मालिक का आदमी है भड़े के लिए आया है मैं बैंक से दो दिन का खर्चा किराय निकालने के लिए गए थी लेकिन बैंक बंद होगी जब लोट कर रही तू इंदू बात्रों में नहा आ रही थी और ये खड़ा देख रहा था ए बुड़िया जूट बोलती है तू नहाते समय इसे मैंने कहा देखा ये तो नहा के बाहर आकर जब कपड़े बदल रही थी तब मैंने इसे देखा वैसे वो पूरी मुझे कहा दिखाई दी बलाउस का हुक लगाते हुए मैंने उसे देखा कह द्था दिमा किराया कितना है 2,000 रुपे बाकी है को कि यह लो पैसे को सनि जी हमारे लिए इतनीप डगलीव क्यों धा रहं है यह क्या कोई पूछने वाली बात है मैडाम ये सब सुननी के लिए मामूली बात है यह पैसे तो सनी के मंगले में जळब कोच्छा लगाने इतने बड़े दौलत मंद होकर इस गरीब को सिर्फ 2,000 रुपए दे रहे हो ना इंसाफी हो तुम्हारी जगे मैं होता तो इन गरीबु को घर खरिद कर दे देता बेचारों की किसमत खराब है सनी यहां कुछ मत करना ए बुडिया जब देखो तब पैसा नहीं है पैसा नहीं है यह बोलती रहती हो अरे पोती तो है उसे देदो मुझे सनी कुछ मत करना तुम्हारी पोती देख नहीं पाती है इसलिए तुम मुझे दमाद बना लो सब ठीक हो जाएगा इंदू को अब तेरे बारे में कोई बात गलत नहीं लगनी चाहिए तुम मुझे अगर अपना दमाद बना लोगी न बुडिया तो ये किराय के जंजट से मुक्त हो जाओगी कि ये घर की प्रॉपटी है वो कुर्सी यार थोड़ा संभल के यार ये बुडिया तेरी उमर तो हो चुकी है पर अकल नहीं है दुबारा तुम मार्केट जाएगी थोड़ी लेट आना इधर में तेरी पोती के साथ क्यां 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 कि अगर अगर उसके पैसे के साथ साथ उसी की तरह उसे जवाब देते तो मुझे शायद और खुशी होती है हेज़ें अर्म होइं ऊक्राव क्यां होने एट का जवाब पथर से दे तो और अच्छा होता बस यही तो सुना था मुझे ही अचेक्र Grass आहिं है को खब एफ यो जो खड़ जो खब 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 जस दुब खब śब खब कर दो कर झाँ कर दो झाल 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 चल्मार झाल PHQ झाल झाल हुआ है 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 गाल तो ने बोल क्या था बोल क्या था आज के बाद तो किसी लड़के की तरह पांक उठाकर भी नहीं देखेगा अरे यार सन्नी की आखों में इंदू का खुबसूरत चेरा तुने देखा क्या अरे यार पहलिया मत बुजा साब बता ना जरा सोच यार शादी तो उसकी हुई नहीं है अभी तक दोनों के बीच में रिष्टा भी नहीं है एक दूसरे को सिर्फ जानते पहचानते हैं फिर भ इसे डिरेक्ट पूछ ले सन्नी से पूछने जाओंगा तो बताएगा नहीं यार वो सारी बाते अपने दिल में रखता है अब यार यह क्या मुझे लगता है कोई तेरी जान पहचानवली आ गई है अब गदे वो तेरे लिए होगी तो पर चल पता लगाते हैं इस तरह क्या देख रहे हो तुम्हें मुझको इस हालत में नहीं देखना चाहिए जाओ अच्छा ठीक है जानवरों के अस्पताल से तुका बाया पता नहीं चला अबे दरिद्र ये टावेल इस तरह क्यों लपिता है ची ऐसी बाते मत करो मुझे शराम आती है ची इंश क्यों सगे अब इसे क्या हो गया यार ये नस्ल मेल की है कि फीमेल की है मुझे पता ही नहीं चलता हुँ हुआ है सण narrative कुल brought back to this in कि यह अन्दर आ कि पुराने मंदिर के पास का बंगला उसने बेश दिया आपना खबर कियो तो आपके लिए कार भैजवा देता था कुट्टा कोई बात नहीं उससे घबरानी के ज़वरत नहीं है वो आपको नहीं कातेगा उसे आमने सब ची सिखा दिया है इस बंगले में कुल मिलाकर 22 कुट्टे थे और सारे कुट्टों से सन्नी बहुत प्यार करता था आई आए बैठ जाए यहां है जो प्राइब तरीके से भूग रहा है कौन सी नसल का है है कौन सी नसल का कुट्ता है हमारी सबच में अभी तक नहीं आया सणी जी नहीं है क्यान अशनी वह बोर्ड उप रेक्टर की मीटिंग में अभी आ जाएगा मुझे बहुत गर्मी लग रही है एसी आउन करों क्य इसलिए हमने AC Plant Fit किया है इस घर के सेंटर में AC Fit किया है पावर का कनेक्शन देने वाला होस्पिटल में एड्मिट है जस्ट अ मिनिट कुत्तों को बाल कराता हूं अचल चल क्या करें यार इसने ओवरेक्टिंग को आने में देर हो जाएगा अभी आ जाएगा बस सन्नी जी बहुत अच्छा गाते हैं ना हाँ गाना गाना तो उसकी सिर्फ होबी है सन्नी एक बहुत बड़ी कंपनी का मालिक है ये बात किसी को पता नहीं है मझे तो इसने बताया तब जल्दी आजा यहां पर इंदू बैठी है तुमारा इंतजार कर रही है बहुत देर से बैठी है जल्दी आजा अच्छा आई रहा है क्या ठीक है सन्नी आई रहा है आप सन्नी जी के ओडिटर है क्या ओडिटर ही नहीं परस्नल सेक्रेटरी ए आरो और भी बहुत कुछ ही और मैं मेनेजर मैं स्टेनो हूँ घर बहुत बढ़िया होगा ना जी हां चोबिस उरूम्स है बारा एसी आठ और चार ओडिनरी टोटल 24 क्या हुआ सामने स्विमिंग फूल है फिसल गई तो पानी में गिर जाओगी जी हां वेराइटी के लिए स्विमिंग फूल भी बनवाया है सनी ने यह स्विमिंग फूल में टालो यह कौन आप पानी घरब कर रहा है यह कौन एरे स्विमिंग निकल रही हुँ बाबाशल आते क्यों प्यार से नहीं बोसकते ओड़ी हो गया ञां क्या हुआ है बेटी आसल में यह को टेशवर साहब हिंदू यह कोट पोटेशवर है साहब ना नहीं नहीं स्विमिंग फूल इन्no नहीं बनवाया है यह खांदानी बड़े रईस हैं सुपह भी कौटर दोपर में कौटर शाम को कौटर हाँ वही कौटर करके पूरी बालती बरबादते हैं बड़े ही दयावान है सनी के चाचा जी मामा जी सब पुछ यहीं है बहुत हो गया यार हलो हाँ हलो बेटा हलो उसमें कभी तुम्हें अपना टेलीफोन नंबर दिया क् तुमने इस जगह पर स्विमिंग पूल अभी तक देखा क्या मैं कैसे देख सकती हूं अंकल मेरी आखें नहीं है यह लो बातों बातों में सनी भी आ गया है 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 हलो बोलो क्या बात है तुमीने मुझे ख़बर विजवाई थी न मेरी वज़े से आपको तकलीफ हुई सौर ईंदध आपको बिजनेस और ऑफिस का काम छोड़ कर आना पड़ा बिजनेस यह तुमसे किस ने का किसने कहा यह तोस्तों ने इस वहाण पट्र मैनेजर को पार्वी ने सब lets बातों की तुम्हें पता नहीं चला और मोबायर लुकivel मॉवाइली इनाफ के लिए सब ये तुम्हारा नहाने के लिए बनाये वाद स्विमिंग पूल है इन्होंने तुम्हारे दिल को चोट पहुचाई इनकी तरफ से मैं तुमसे माफिय मांगता हूं नहीं नहीं इसमें सौरी कहने की क्या बात है मुझसे सचाईश पाने के लिए शायद इन लोगन ऐसा किया होगा आपके दोस्त आपको बहुत प्यार करते हैं ना शायद इसलिए नर्वस हो गए मैं देख नहीं सकती इसलिए मुझे मुझे पर सानभूती करके मुझे खुश करने की कोशिश कर रहे थे मुझे जूट से सकत नफरत है जो होना होगा वो होगा ऐसा मेरा विश्वास है सन्नी जी आपके दोस्त आपकी इसलिए बढ़ाने के लिए किसी से जूट भी बोल सकते हैं इनके जूट को मेरे सामने लाकर आपने जो सच्चाई बताई है उसके लिए मेरे दिल में आपकी इज़त बढ़ गई है सनी जी आपके आसपास कोई किराई का रूम खाली है क्या क्यों उस दिन सिर्फ मेरे एक बार कहने पर आपने उस गुंडे की पिटाई की इस बात से मैं खुश हूँ लेकिन उस जगरे की वज़े से एक घंटे के अंदर रूम खाली करने का ओर्डर मिला है यह घर तो है लेकिन यह बहुत ही छोटा है जिस इंसान का दिल बहुत बड़ा होता है उसका घर छोटा होने से कोई फर्क नहीं पड़ता जाओ इंदू के घर से सामाल लेकर आओ महका महका मन ये महका तुम से है मिलके हाले हाले तुम कत्मों से आ गई हो दिल में सुन ले आए महजबी ले ले दिल नजराना लब पे है हर गड़ी बस तेरा अपसाना आओ दिल से तेरा रखा कर तेरा हौले हौले तुम से मेरी मिल गए है नजरे धिरे धिरे चाहत से तिरी आया है यगी तुम हो मेरे लिए जीना तेरे लिए मेरे सनम तुम मेरी आशकी दिल में जल दिये जाना तेरे लिए मेरे सनम तुम मेरे जिन्ददे तु तिकल अंजानी अब तो तु है दुनिया मेरी तुम से है जीवन मेरा तुझ मेही देखू सवेरा तुम जो नहीं तो कुछ नहीं यारा तहीं देशी तुभारे में तो पूजा करूं मेहका मेहका मन ये मेहका तुम से है मिलके हौले हौले तुम से मेरी मिल गई है नजरे पुझ मेरी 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 तुम से चीवरे नजरे तुम से मेरी सब्सक्राव सुम्मों सनम मीरी हम तो है बस तेरी बन जाओं मेरा नी दिल की तेरी लब पे तेरी पाते दिल में तेरी यादे तुम से हुई आरी दिल की तुम मेरे रब मारा तुम मेरे अब जारा तुही मेरी दिल नशी तुम हो खुशी तुम हो हसी तुम बंदगी बिन तेरे अब जीना सकूं महका महका मन ये महका तुम से है मिलके हुले हुले तुम कदमों से आ गई हो दिल में सुनले ऐ महचाबी लेले दिल नश्राना लप पे है हर घड़ी बस तेरा अफसाना आओ दिल से तेरा में स्वागत तेरी हौले हौले तुम से मेरे बिल गए है नजरे धीरे धीरे चाहत के तेरी आया है यकी देवा अकेले तड़ते हुए दिल को आज तुमने सहारा दे दिया है अब उसे मेरे दिल से कभी दूर मत करना इंदू के साथ जो हासा हुआ वो मेरे कारण हुआ है जब तक ये सच्चाई में उसे बता ना दू तब तक संभाल लेना आज ये सच्चाई बता कर मैं उसे और दुखी नहीं करना चाहता इसलिए आज ये बात उसे नहीं बता रहा हूँ जब ये बात उसको पता चले तो वो मुझे माफ कर दे मैं बस इतना ही चाहता हूँ जब वो मुझे माफ कर देगी तब मेरे जीवन में सुख का सागर लहराएगा बस इतना कर दो भगवान सन्नी ये लो चिठी तेरी माने भेजी है सन्नी कहा है तेरी गैंग चिठी आया है तो कोई नहीं मनी ओडर आया तो सब के सब जमा हो जाते हैं तुससे पहले मुझे पर तूट पढ़ने के लिए तो चिठी पर मैं चलता हम प्यारे बेटी सन्नी को मा का प्यार भरा आश्रवात मैं यहां ठीक हूं तुभी वहां ठीक हो गया ऐसी भगवान से प्राक्तना करती हूं इंडू के साथ जो हाथसा हुआ ये सुनकर बहुत बेटा उस अंधी बच्ची को तेरी जरूरत है बेटा जब वक्त आएगा तब सारे सच्चाई पता चल चाहेगी तब तक तुझे खामोश रहना पड़ेगा बेटा तेरी खुशी के लिए ही मैं कहरें तेरी प्यार इमा बिंदी लगा लो बेटी चीक है दादी मा इंदो तयार हो गई मैं तयार हूँ अरे ये क्या है इंदो बिंदी गलत लगी है देखे नहीं लगा सकती थी कि गलत क्या सही क्या मुझे क्या पता मैं तो बस अपने हिसाब से ही तैयार हो गई देखा आप फिर से भूल गए ना कि मैं देख नहीं सकती हूं सौरी दादी से कहकर ठीक से लगवा सकती थी ना रहने दो उन्हें घर के कामकार से फुरसत मिलेगी तब ही ना सिर्फ एक बिं कि अब चलें क्या एक मिनिट रुको अभी आता हूं क्या हुआ भागवान ऐसे क्यों देख रहे हैं मैंने तुमारे बाग से इंदू के लिए एक फूल तोड़ा इसके लिए नाराज हो सुरी देवा मैं इंदू से कितना प्यार करता हूं तुम जानते हो ना तुम अकेले ही नहीं इस बाग के सारे फूल जानते हैं देखो वो भी कितने खुशी से महक रहे हैं देवा इस एक फूल के लिए तुम उससे नाराज मत हो ना प्लीज इंदू खड़ी हो जाओ क्यों अरे पहले खड़ी तो हो इस तरह मुड़ो लेकिन क्यों यह गुलाब तुम्हारे बालों में लगाना इंदू तो हम चले हाँ ठीक है क्या हुआ सनी जी एक मिनिट दादी मा हाँ यहाँ जल्दी हाँ आ रही हूं बबा जरा इसे देखे न क्या हुआ बेटा इंदू का सब कुस्त ही है क्या देखो अब क्या कमी है ना महालक्ष्मी की तरह तो लग रही है अब तुम्हें मुझे बताओ इसमें क्या कमी दिखाई दे cuánt मेरे दिल का टुकड़ा है यह तुमसे जो भी लड़की शादी करेगी ना वो बहुत ही किसमत वाली होगी. तुम बहुत ही नेक लड़के हो. और वो सब तो ठीक है दादी. सब कुछ ठीक है सरा एक बार देख तो लो. ये कपड़े, ये बिंगी. सब कुछ ठीक है बैटा, यहां यहां पर, यहां बैट, क्या होऊ सनी जी आप इतनी अजीब जीब जीबजी बाते क्यों कर रहे हैं बाहर चलना है, तुमने ब्लाउस क्वहाँ पर सलवाए है, जहां से हमेश्या सिलवाती हूँ, क्यों, क्या हूँ कदें जिनको पेटिकोट सिलना नहीं आता है वो बलाउस भला क्या से लेंगे आइंदा अच्छे टेलर से सिलना लेकिन क्यों देखो राइट सेट का अगला कितना लूज है अब चले चले कि दोंट बरी इंदू तुम्हारे बारे में सनी ने सारी बाते बता जी है तुम्हें एक्जाम में बैठने के लिए यूनिवर्सिटी से पर्मिशन मिल गई है तुम क्वेशन का सिर्फ एंसर दोगी उसी पर तुम्हारा रिजल्ट आ जाएगा तुम्हारे जैसे अच्छे स् चले हम नमस्ते सर काट ब्लेस यू यह वनीला यह चौकलेट इंदू आइसक्रीम खाऊ एक्जाम के लिए इस हालत में भी पर्मिशन मिल जाएगी इसकी उमीद नहीं थी आज मैं सच में बहुत होश हूँ इसलिए एक छोड़ी सी ट्रीट एक्जाम में बैठने के लिए प उसके बाद एक्जाम में पास होने की कोशिश करूँगी तुम्हारे जैसी होनहर लड़की यकिन और फर्स क्लास पास होगी हाँ उसके बाद अच्छी से कोई जॉब करूँगी और नोकरी के बाद उसके बाद उसके बाद शादी ना लगता है मैंने आपका कप उठा कर जूटा कर दिया आपके लिए दूसरा कप मंगा दू किस लिए आपके लिए मुझे यह चलेगा अच्छी सोरी सोरी अरे डॉक्टर साब आप तुम तर नाराज हो गए मैंने तो मजाग में एक्षन किया तुम रियल में एक्षन में आगे भाई पीके तो जोश में आना समझ में आता है लेकिन आइसक्रीम खाका यह जोश कैसा आइसक्रीम में कुछ खास है क्या सॉरी सबतार में मुझे भरती होना पड़ा लगता आज भी मेरी भारी है तो ऐसे मोधर्मा है कौन है कुछ गया आइसक्रीम में जोश वारा क्रीम कहां से आया ऐसे कोई बात नहीं है ऐसा खुछ नहीं है तेरे दिल के अंदर क्या चल रहा है मैंने सब पढ़ लिया यह सब तुम मुझे क्यों चिपा रहा है नोह तर्मा से तुम प्यार कहते हैं इस खुशी में हमें नहीं मिलवाओगे अ मैडम बाइदयवए आयम दॉक्टर परम हिंसा मेरा मतला परम हंस नमस्ते सुनिये यह देख नहीं सकती डॉक्टर कि आयम सॉरी मैडम को न जाने बिना क्या-क्या कह गया तुम्हें जन्म से नहीं देखता क्या नहीं डॉक्टर एक हाथसे में मेरी अगर मुझे पता होता उससे समय लेकर इस बच्ची को उसे दिखाने का इंतिजाम करा देता डॉक्टर डॉक्टर वो कब जाने वाले हैं दो तीन दिनी के अंदर उससे पहले किसी तर है उनसे अपाइटमेंट फिक्स कर सकते हैं कोशिश नहीं डॉक्टर आपको मेरी हेल्प करने ही पड़ेगी ठीक असन्य पहले इससे मेरे हॉस्पीटर में लाओ कि डॉंट बरी बेटा तुम फिर से देखोगे चलता हूं थैंक यू हाई चिकनी थैंक्स इंदू शेट पर थोड़ी आइस क्रीम लग गई है साफ़ कर क्या था हूं हाई क्रिष्णा उद्धन बस्टॉप पर मिला था सिंबल से बात करके निकल गया आज जी बरके बैट के बात करते हैं कमाँ नहीं या मैं एक फ्रेंड के साथ हूं इसको आपन तेरे साथ दूसरी बार देख रहे ला है बहुत बड़ी आइटम पटा है रे बिल्कुल वनीला इसक्रीम की तरह ए उसके बारे में यसी बात मत कर उसके फिगर के बारे मैं आपन तारीव कर रहा तो क्या गलत कर रहा है उसका शेभ गठीला बदन देख कर तो और उच्छ आजाता है। उठी सीथी बात करेगा तो जांद से मार दूँगा। क्यों बिडू। लड़की मिलता ही अपने दोस्ते मूँ मोल लिया। इतना प्यार हो गया क्या। इस बार मुझे मौका देना है। किया नहीं कर लाइभ विल् demasiHHHH सब्सक्राम्रेन कि एक्रिष्न मत्मार्यार् ओंढ्स है उंको अ मत्मार्यार एक्रिष्न श्या कर राहिए एड को या मुझे नहीं चखिए तु छोड़ दैना मुझ्छको अरे चोड़ और तरे मैं मर जाओंगा इंदू चले यहां से सनी जी आप आगए देखिए देखिए कृष्णा को देखिए यहां पर भी आके तोड़ पोड़ कर रहा है उसी की वज़े से आज मेरा यह हाल हुआ है सनी जी असल में क्या हुआ तुम्हें पता नहीं है नहीं सनी जी उसे मैं अच्छी तरह से जानती हूँ वह एक नंबर का मवाली है उसे कितनी बार गुंडागर्दी करते हुए देखा है मैंने मैं आज अंदी हूँ तो सिर्फ उसी की वज़े से उसी मवाली की वज़े से उसी की वज़े से मैं आज अंदी हूँ तो सिर्फ उसी की वज़े से उसी मवाली की वज़े से उसी की वज़े से दरबोस दो चाले क्याना लाओंगा पहले दोनों पिछला हिसाब किलियर करो अपने जेब से पैसे निकालो उसके बाद ही चाहे मिलेगी आहा बहुत महान आज में हो तुम करतार तुम अगर दो चाहे दोगे तो तुम्हारा ख़जाना खाली हो जाएगा ऐसा यह भर देंगे यार अब ऐसा नहीं चलेगा भाई पुराना हिसाब चुकाओगे तो ही चाहे मिलेगी यह क्या यार आज कल यह बहुत स्ट्रॉंग फ यह जाए ऐसा डाउट तुझे क्यों हुआ लेकिन यह भाई ने तो पकोड़े का ओडर दिया है वह पकोड़े खाना हमें चोड़ दिया करतार के ओटल का पकोड़ा खाने ही नीच यह पाप रेक्ट है शाए तुब बात भूल गया है जो पकोड़े खाते हैं उसमें हाँ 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 हमने ओडर दिया तो लोकल चाय भी नहीं दिया अभी स्पेशल चाय क्यों दे दिया और इसके बाद चाय कॉफी हॉलिक्स बूस्ट बॉन बीटा इडली उपमा डोसा पूरी बाजी सब मिलेगा सब लाके दूँगा मेरे भाई मेरे पेट पिलात मत मारो कस्टमर को भगाना शुरू किया तो सुपर चाय देने लगा अगर इसके होटल को मेंटेन करने लगे तो दूद वाली देखो स्वामी के जाता ही पाटनर आ गया आओ सन्नी बहुत सही वक्त पर आयो देखो ओडर देते ही स्पेशल चाय आ रही है ए बालू तेरे पास चार हजार चार हजार में कितने शुनियों होते हैं मुझे पता नहीं है इतने पैसे किसले चाहिए तुझे चर्मिनी से एकाई स्पेशलिस्ट आ है इंदू को वहां दिखाना है हमारे पास होते तो चार लाग भी दे देते लेकिन डॉक्टर का अपाइंट में मिल गया क्या क्या करूं समझ में नहीं आ रहा है अचा सुनो यह यह अंगोटी तुम बेच सकते हो क्या यह क्या सन्नी माने तुझे बड़े प्यार से दी है यह अंगोटी बुरे वक्त में भी तुने इसे नहीं निकाला एक लड़की के लिए तु इसको मैंने इंदू के लिए सुन वब सहुर तुम इसे रहा है और मैंने ज स्टेंभ यह प्यास करें प्िक के लिएवार थाला एक लाख से तुम अंगोटने वी नहीं तुम बुम अंगोटी दुम अंगोटी टुम इसे अज्ति तुम सही बताओ तुम आड्रस जानते हो यह नहीं जानता हूं तू किसे बात कर रहा है जानता है इस शहर के हर गली का एड्रस में जानता हूं तू कहता है मैंने जानता बैठो यहां से श्ट्रेट जाकर राइट को मुढ़ जाना चोड़ वे जोगा जेल का पता जाए तुझे वेरी सिंपल यार यहां से राइट में जाकर लेट में मुढ़ जाना और वहां से उस लड़की को देख फर्स्क्लास है इचे से देखने में इतनी सुन्दर है तो आगे से द अब देख रही हो तुम लोग बस का आई यह लड़की अपने मादव यह लग रही है ना इसा तू क्यों कह रहा है हो ना हो भाई यह मादव मादुरी बन चुकी है यह कब से मादुरी बनने की तैयार है ती चलो चल कर देखते हैं चलो आई आओ अश्राम और शुक्रवार है ना तुम लोगों ने पूजा नहीं की क्या है मैं कुछ पंडितों को बुला कर बड़ी शान से पूजा करने वाली हूं हम मादव मुझे लाइन मारने के लिए यह मावाईली लोग ट्राई कर रहे हैं इन्हें मत देखो आप किरकार तू दीरे दीरे करके मादरी बन गई तुझे किसी की नजर न लग जाए समझी ए मिश्टर लेडीज लोग के सामने तुम एसी वलगर बात यह मत करो तुम्हारे मा बेंट नहीं है क्या है थेटा जोड़े अपना फ्लैश बैक भूल गई क्या एबल का कनेक्शन देते हुए तू चोरी से मुझ से लिपढ़कर म प्रमोशन में बढ़ रहा है देखो न देदी यह मावाली हम लोगों को छेर रहे हैं यह मेरा एरिया है तुम जैसे मावाली को अरेस्ट करना ही मेरा मकसद है और तुम जैसे मावाली ओको सड़क पर गुमने की बज़ाए लोग काप में होना चाहिए यह मेरा अब आ अब बाइए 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 बस में जाना है चल चल ले यहां से विनायक मैं इंदू को डॉक्टर को दिखाने की कोशिश कर रहा हूं विनायक अगर तुम चाहो तो उसे दोबारा आखों की रोशनी मिल सकती है मुझे नहीं चाहिए ऐसा क्यों हमेशा तुम उससे मांग के लेते हो आज मैं दे रहा हूं तो तुम मना कर रहे हो वह मान इस बार मुझा है गाहों से टेलीग्राम आया है टेलीग्राम मा अब नहीं रही संदी टुमारे सारे दोस्त लोग तुम्हारा मनिया डराया सोचकर देखो 나 खुश्या मना रहे हैं अचैनी जी i आप जरा यहां आई है क्या है सनी महर्मानी करके ये बाद किसी को मत बताए कि बाद मैं बताऊंगा अभी जाए अच्छा कि अब तेरे कहने के मुताबिक मैं अंगुठी बेचकर पैसा लाया हूँ छे बता होता कि मनियॉडर आ गया है तो मैं मा के दूई यह अंगुठी नहीं बेचता यार वालू अब सब कुछ खत्म हो जाया सनी जी जॉक्टर के पास कब चलना है चलते हैं मैं आता हूँ को आता हो आता है जी जॉक्टर के शुचट बेचा है वालूब आता है तो पास बना यार आधुचर के अघट सब के वालूब से वालूब आता है मा मा! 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 वो गलान, वो ऐसाए वरोगज अरोज और जलान इन्दू चलो चलते आज आपने फूल नहीं लगाया फूल मुर्चा गया है चलो दादी मा क्या बेटी हम डॉक्टर के पास जा रहे हैं अच्छा सनी आप ही है ना हां डॉक्टर ने आपको अंदर बुलाया है कि कम आं संनी डॉक्टर ये मिश्टर सनी रिश्टो फ़र लीज बी सीटेट कि चेकप हो गया है ये तुम से कुछ बात करना चाहते हैं कुई बात नहीं डॉक्टर जो कुछ कहना है मेरे सामने कहिए ऐसे पढ़ने से आखो की रोशनी पुरी तरह जा चुकी है ऑप्रशन के बाद भी ठीक होना ना के बराबर है देखो ये डिप्रेस हो जाए कि इसलिए बात करना चाहते थे दोंट वरी सनी आई विल गेव लेटर तो आई बैंक और आई तो रमेश हैद आफ देपार्टमेंट ये विल दो बेस्ट तो ये जिए जबीव गेव एव चिंदो सुक्ष्टों आई बैंक याइटर दिया है अलेट्स गो एं ट्राइ थेंक युद अला ना जो भेस्ट इन दो चला सिंगे सन्नी जल्दी चले यार क्या हुआ पोस्ट मेंने सब बता दिया है तू चले यार चल आजा सन्नी क्या हुआ सन्नी जी दर्वाजा को लो कुछ नहीं दो आप चले सन्नी आगे है बीटा अरे तेरी मा तुझे देंके बगरी चली गई रहे मा का है मा का है उससे समशान गाट लेकर गया है उसका अंतिम सास्कार करने के लिए बेटा मा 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 यह सनी मा आ अगे मा यह सनी रुग जा इसनी नहीं सनी रुग जा समझा मेरे भाई समझा जा सनी मुझे आखरी बार मा के दर्शन करने का मौका भी नहीं मिला भाई तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया ये बात नहीं है सनी तुझे खबर मिजवानी के हमने बहुत कोशिच की लेकिन माने रोक दिया अपने अंतिम समय में माने इंदू के लिए अपनी दोनों आखे दान कर दिया हां भाई मा की सांसे चल रही थी तभी ओपरेशन करके उनकी आखे निकाल ली गई ओपरेशन के बाद मा के पार्थिव शरीर को ला कर मैंने अगनी के हवाले कर दिया मैंने अगली क्यावाले करती है इंदू बेटा, सनी इस वक्त अपनी माँ को लेकर बहुत धुखी है और वो अक्यला पड़ गया है, तुम जाकर उसे होसला दो बेटा सनी जी इंदू, तुम देख सकती हैं हाँ इंदू, तुम इस दुनिया को जरूर देखोगी माँ अपनी दोनों आखे तुम्हारे लिए छोड़ कर गई है, अब तुम जरूर देखोगी माँ की आखों से तुम देखोगी मैं जानती हूं सनी जी कि इस वक्त आपके दिल पर क्या गुजर रही होगी सारे गम को सीने में चुपा कर सिर्फ मुझे खुश देखने के लिए मेरी परीक्षा ले रहे हैं आप सनी जी, अगर मैं नहीं भी देखूं तो उससे मुझे फर्क नहीं पड़ने वाला मैं भगवान की मर्जी समझ कर आपकी आँखों से देखूंगी लेकिन एक बात मेरे इस मन में रह जाएगी जो मेरा सहरा बना, जो मेरे लिए जी रहा है उसको मैं अपने मन की आँखों से देखकर खुश रहने की कोशिश करूँगी और अपने मन के देवता को एक ना एक दिन जरूर देखना चाहती हूँ जानते हैं क्यूँ, मैंने आपकी मम्मी को नहीं देखा लेकिन उन्होंने अपनी आँखें देखकर मेरी जिंदिगी में खुशियां बनने की कोशिश की है उस देवी जैसी मा को भी भगवान ने अपने पास बुला लिया उन्हें तुम्हें देखने ही सकती लेकिन अब मैं आपकी मा की आँखों से आपको एक बार देखना चाहती हूँ सिर्फ एक बार सनी जी सिर्फ एक बार आपको देखना चाहती हूँ मैं एक बार देखना चाहती हूँ आपने जिस इंद्रा को एड्मिट किया है उसको ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है उसके सारे टेस्ट मैंने कर लिये हैं उसका ऑपरेशन करने के लिए जो पैसे आपने दिये थे वो खत्म हो गया आगे के काम के लिए एक लाख रुपए जमा कराना पड़ेगा एक लाख रुपए? जी हाँ आप एक लाख रुपए का अंपिजाम कर लेंगे तो उसकी आखों की रोशनी आ जाएगी और वो देख सकेगी इसलिए कि माने इतने प्यार से जो आखे दिये उसके काम आ सकती ही देखो भाई एक बेटा होने के नाते अपने पिता के लिए तुभारी तड़प में समझ सकता हो एक डॉक्टर की हैस्सेत से कह रहा हूँ ओ नेगेटिव ग्रूप की, किड्नी डोनेट करने वाला इंसाल मिलना बहुत मुश्किल है, आप एक बार पूना में ट्राइ कीजिए नहीं डॉक्टर, वहाँ पर किड्नी देन वाले व्यक्ति नूँ, हैवी बलड शुगर है, इसलिए उस दी किड्नी किसी कमदी नहीं एस तरह डॉक्टर ने क्या है, अगर आप उना नूँ कोई मिल गया तो ओ मैं नूँ फोन करांगे, किसी भी तरह करके मेरे पिताजी बचालो डॉक्टर साब, प्लीज, मैंने अपसे अभी-अभी कहा ना, ओ नेगेटिव ग्रूप का आदमी मिलना वाकी बहुत ही मुश्किल है, और अगर वो मिल भी जाए, तो इसकी क्या गैरेंटी कि वह अपनी किड्नी देगा, डॉक्टर, येस, मेरा ब्लड ग्रूप ओ ग्यारा बजे तक पुना पहुंच जाओंगा, ओप्रेशन के किन्हा जमा करना है, एक लाख, एक लाख, दस लाख भी खर्चा होए तो परवानी, इत्थे इंदू दी जिम्मदारी मेरी, उत्थे मेरे पिता जीनू बचान दी जिम्मदारी थ्वड़ी, पहले पैसा लेकर हॉस्पिटल वेच जम्हा कर दो, थेंक यू सर, ओके, मैं आज हे कि फ्राइट से पुना निकल जाओंगा, थेंक यू सर, थेंक यू बरी मच, मैं तेरे लिए दूद लेकर आती हूँ बेटा, ठीक है तादी मा, अरे बेटा, अभी नर्स कहके गई है, शाम को आप्रेशन करेंगे, तुम्हारा हैसान का बदला, मैं इस जीवन में कभी नहीं चुका पाऊंगी, भगवान तुम्हें खुश रखे बेटा, अब तुम ल उसकी चिंता तुम क्यों करती हो, तुम्हारा ओपरेशन ठीक से हो जाएगा, सनी जी, इस वक्त में क्या सूच रही हैं आपको पता है, जब मेरी आखों की रोशनी थी, तब सिर्फ मैंने आपके गाने को सुना था, और आज आप मेरे सामने हैं और मैं आपको देख भी नह जो, बैठो, इंदो, ये मौका तुम्हे इतनी जल्दी नहीं मिलेगा, आप ऐसा क्यों कह रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है, ओपरेशन के बाद जब तुम देखने लगोगी, उस समय अगर मैं तुम्हारे सामने ना रहू तो, मतलब आपको देखने के लिए मुझे एग्रिमे में रहे हैं, मैं आपकी पूजा करती हूँ, जब मैं देखने लगोंगी, तब आप मेरे सामने नहीं रहोगे, तब तो मेरा देखना ना देखना कोई माइने नहीं रखेगा, सनी जी, सनी जी मैं आपको अंधेपन का सहरा ही नहीं अपने जीवन भर का साथ ही भी समझने लगी हूँ भगवान के लिए आप मेरा ये सपना मुझसे छीनने की खोशिश मत कीजिए ओपरेशन होने के बाद सबसे पहले मैं सिर्फ आपको देखना चाहती हूँ उस वक्त मेरी सामने आप रहेंगे इस ही आशा से मैं आपरेशन थेटर में जाओंगी हाँ प्रॉप्स कि याद्रीयों प्रुपिया थ्यांदे उंपई से हाइद्राबाद जाने वाली फ्रुपियांने गुंपेट सिध कुछ वालीन बुम पाइद्री लिए मुंपिया सितुन हुपिया जाने की लैक जर्टारए इसुझिक इसक्यूज में आप हैदराबाद जा रहे हैं हाँ मैं अभी हैदराबाद जा रहा हूँ एक छोटी सी मदद करेंगे प्लीज बोलिये इस सूटकेस का ध्यान रखेगा मैं अभी बातरूम जाकर आता हूँ थैंक यू कि इंस्पेक्टर इस रूख किसमें खोलो बाम है इसमें और अरे मैं कुछ नहीं जाता यह बेंगे राणी कर्या निये है अब इतने साल जील में रहे ये बात इंदू जानती है क्या वो नहीं जानती पहले में इंदू की नजर में एक शरीफ इंसान था अवबार में फोटो छपने के बाद उसके और दुनिया के लिए टेर्रिस्ट बन गया हो लेकिन इस वक्त इंदू है दराबाद में कहा है कैसी है ये बात आप नहीं जानते इंसान अपने दिल में जिसको बसा लेता है उससे दूर होने के बाद उससे कितनी टेंशन होती है ये बात आज आपसे मुझे पता चली अब इंदू को कहा तलाश करोगे वो जब तुम्हें मिलेगी उसका रियक्शन क्या होगा ये जानने के लिए हम बहुत बेचैन है सर क्या हम भी आपके साथ चल सकते हैं सर हम भी आपके साथ चल सकते हैं क्या हमें अपना लगेज रखकर लोटने में बहुत देर हो जाएगी आज नहीं तो कल फिर हमारी मुलाकात होगी आज ही क्यों सनी जी इंदू आपको जरूर मिलेगी बेस्ट अफलक सनी बेस्ट अफलक सा लगे जो उठाना है यहीं जाना है साब यहाँ पर नहीं थोड़ा और आगे लो थोड़ा आगे पीछे करके मुझे कब से घुमा रहे हैं खुट को तो आपको पता नहीं के कहा जाना है थोड़ा सा कन्फूजन हो रहा है वो लोग यहीं पर तो रहती थे रोड के दोनों तरफ छोटी छोटी दुकाने हुआ करती थी अब तो एक भी नहीं यही तो बात है साथ साल के अंदर यह एरिये का नक्षा ही बदल गया है यहाँ पर डेवलप करने के लिए कॉर्परेशन वालों ने यहाँ के सभी लोगों को दूसरी जगा शिफ्ट कर दिया है अब यहीं में रोड बन गया है पता नहीं बड़सोबाद कहां से चले आते हैं ए तुम बाहर उत्रो साथ साल पहले का एड्रस लेके मेरे आटो का टाइम क्यों घोटी कर रहे हूँ चलो जाकर पैदल ढून लो हलो यहाँ ए घड़ी वाला टावर था तुम्हें पता है घड़ी वाला टावर? मैं यह तो कभी देखा नहीं शाप जी मुझे पता नहीं है यहाँ पर केबल टीवी वाले कोटेश्वर राव रहते थे उनका एड्रेस बता सकते हो? मैं पांच-छे साल से नौकरी कर रहा हूँ मैं तो यह नाम भी नहीं सुना हूँ पहले रहता हो? पता नहीं मैं नहीं जानता आप बाजू की विल्डिंग में पुछ लीजिए हाई साप यहाँ पर नंदू जी की एक होटल हुआ करते थी इस वक्त तो कहां पारे कुछ पता है? अच्छा वो पंडी जी चायवाले के बारवेकर है उन्हें दूसरी जगर देकर यहाँ ब्रिज बना दिया गया है अभी सिर्फ एक मंदिर बचाए दुर्गामातका कि लिए हरे कितने साल होग इंदरा को देख hybrid कोई बात नहीं तू तो मिल गया न कहां है तुम्हारे सब साथी इंदू कहां है है पालू कहां है और सब लोह कहां है चलो तू तो मिल गया न, बस अब मेरी हिम्मत बढ़ गई है हुआ बद को क्या भी Haven इंडू, इंडू! इंडू, इंडू! धदू, आले लोगा! कि यह गारी रोको अरे दास हां सन्नी दिखाई दिया है कहां है वो यहां कब है पता नहीं कब है लेकिन गारी के पीछे दोड़ रहा था चल देखते हैं कि इन्दू कि इन्दू कि गारी रोको कि इन्दू नमस्ते मेन नमस्ते मेन नमस्ते कि इन्दू कि इन्दू कर अार्ण AH! रहाई है बत्ततत pas दोसे जब हो ङ lin सब्सादो हो। वह है यह मुझ हो से बात कर निया अरेस्ट इंस बड़ी बगर इँआ इगाइ! इसको उठागे जीब में डालो। सनी? सनी, रुखचा बेटा, इस तरह भागते नहीं। आपका बच्चा है? हाँ मैडम, नाम क्या बताया? सनी, नाइस नेम। मैं ही सनी हूँ, उसे ये बताने का माका मुझे कभी नहीं मिला। तुम अपने मन में जहाटकर देखो, मैं आज भी रही हूँ। पहचान सको तो, पहचान रही हूँ। क्यों भे दिखाई नहीं देता क्या? अरे क्यों इतना चिला रहा हूँ भाई, स्पीड कम रखो गाड़ी के ओपर सायरन होते हुए भी इसनी स्पीड में गाड़ी लेकर आ रहे हूँ। इसमें रिक्षावाले की क्या गलती है? चलो ठीक है, ठीक है, की गई गलती के लिए, अगर तुम 86 रुपीज फाइन भर देते हो, तो ही तुम यहां से जा सकते हो, वरना नहीं, हैट्सॉल। यह अटो ड्राइबर तो कुछ नी बोल रहा है, तू कौन होता है बोलने वाला। एए, इज़्जट से बात करो, मैं हो पबलिक। वैसे तो रिष्टे में तुम मेरे भाई लगते हो, इस वक्त तुम यूनिफॉर्म में है इसले ऐसी बाते कर रहे हो। अरे, यह पीछे भागते वे क्यों जा रहा है, आज कर लिए पुलिस डिपार्ट्मेंट में भरती हो गया है क्या। हलो जिमी, जिमी, आम कमिंग। एए, जिमी, क्या कर रहे तो, एए, तुझे क्या हो गया। एए, सनी, अरे तेरा यह हाल किस ने कर दिया रहे। सनी, उवाफ या, मृफ हो, में इसे ने साल ही, आम एषक्याद, मता मुझे मेरे वात रहें क्या होे, क्याकर ग्लेक्टर साथ को यह बात बता, से लिए जांता है, क्या हो जाएंगा। वह यह थैस ने ही हिसमार्ने के लिए हमें आज यस दिया था। जगा कलेक्टर साहिबा ने मारने के लिगा उन्होंने ही का है विश्वास निये जाकर पुछ लो यहां पर किसी के जिन्दी की और मौत का सब आला है 15 मिर्ट के लिए मीटिंग भी तो क्यों फर्क निपड़ेगा ओ कलेक्टर में जाओ लुग बहरा जाओ इंदू एंदू इजद से जाकर उसे मा भी मांग ले क्यों चिल्ला रहे हैं जजबात में बह गया था मेम साहब माफ कर दीजे गल्ती हो गई पुलीस वाले ने मालकर जीप पे किसको डाला आपको पता है पता है पता होते हुए भी तुमने उसे मरवाया मेरे कहने पर ही पुलीस नो से अरेस्ट किया है तो आप क्या कर लेंगे तुम अपनी आवकात भूल कर बाते मत करो मैं कुछ नहीं भूली हूँ लेकिन आप खुद अपनी आवकात भूल रहे हैं हाँ बेटी मैं अपनी आवकात भूल कर बाते कर रहा हूं मैं बिल्कुर इसका भील नहीं हूँ आज तुम एक बड़ी औरत बन चुकी हो जिसके हाथ में कानून है एंकार से भरी हुई है यह तुम नहीं समझ भाएगी कभी जब तुम रोटी के एक एक निवाली के लिए मुहताज थी उस समय उसी बंदे ने तुम्हारा साथ दिया था बड़े बड़े लोग भी एक ही दिन में खाक में मिल जाते हैं लेकिन इंसान को अपनी इंसानियत नहीं भूलनी चाहिए आज इतनी बड़ी बन चुकी हो कि इंसानियत के धन को भूल गई हो तुम नारी कहलाने के लाइक दियो इन्हें गेर से बाहर निकालो हिंदू अगर हम जाने में तुछ से गलती हुए तो जाकर उससे माफी मांग ले ऐसा ना हुआ तो दुबारा कभी उससे नहीं मिल प्रूप तुम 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 स्टोप, स्टोप अबस आप शनीजी है न? आप सनीजी है? आप सनीजी हो किया? बताऊ लाप लेज मेरे सनीजी कोन है? बताऊना मेरे सन्नी जी कौन है आप कौन है मेरा नाम इंदू है आप ही इंदू है क्या यह गाना तो हमें सन्नी नहीं सिखाया क्या तुम जानती हो कि वह कहां पर है सत्यम शिवं सुन्दरम ओ मंगलम मंगलम हिदय में बसती तुम मेरे दिल की तुम रानी तुने ना पहचाना मैं हूँ तेरा दीवाना क्रदय में बसती तुम मेरे दिल की तुम रानी तुने ना पहचाना मैं हूँ तेरा दीवाना प्यार में तेरे तो कर दू जा कुरबा खुलते ही मेरी ये पल के ढूंडे तुझको ही सपनों में हर पल तू आए सच में मिली न कभी तेरी पूजा करना मेरा दिल ये चाहे सनी जी आप मुझे छोड़कर इतने दूर क्यों चले गए थे मताईये ना क्यों चले गए थे मैं आपके आने की रह कब से देख रही हूँ कहां चले गए थे आप सनी जी मेरी वज़े से आपको इतनी तकलिफ से नहीं पड़ी आप मुझे खुद नहीं बता सकते थे कि सन्नी आपका नाम है और आज मैंने ही आपको अरेस्ट करवाया तब भी आपने नहीं बताया कि सन्नी जी आप हो मुझे बता नहीं सकते थे क्या ओपरेशन होने के बाद जब पट्टी खुल रही थी तब सबसे पहले आपको देखना चाहती थी सन्नी जी आज मैं जिस पोजीशन पर हूँ वो सिर्फ आपकी वज़े से है यह ओधा यह इसद यह सब कुछ सिर्फ आपकी वज़े से है सन्नी जी आपका यह हैसाद मरकर भी नहीं जुका पाऊंगी मैं आपको पहचान में नहीं पाई सन्नी जी मुझे माफ कर दीजे मुझे माफ कर दीजे इंदू मुझे माफ कर दीजे जाहे सत्कंशिवं सुन्दरं ओ मंगलं